Hello everyone, I am Supesh and I welcome you all to a new episode of TalkTrig, Talks that Trigger. आज हम बात करने वाले एक ऐसे इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में जो ना केवल भारत बल्कि पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा कॉमन हो चुका है। इसे द साइलेंट किलर भी कहते हैं, क्योंकि बहुत सारे पेशेंट्स को ये पता ही नहीं होता कि इन्हें ये बीमारी है और इससे बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, जैसे कि heart अटैक, heart फेलियर और स्ट्रोक। मैं बात कर रहा हूँ hypertension के बारे में। मैं चाहता हूँ कि आज का एपिसोड आप एंड तक देखें और इसे अपने फैमिली और फ्रेंड्स में भी शेयर करें। अगर आपको ये एपिसोड अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसे लाइक करें और मेरे चैनल TalkTrig को सब्सक्राइब कीजिए। और इस टॉपिक को डिस्कस करने के लिए आज हमारे साथ जुड़े हैं हमारे गेस्ट, मुंबई के one of the top cardiologist doctor Snehil Mishra. Hello doctor Snehil, welcome to the show. कैसे हो आप?
Hi, thank you Supesh, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। Thank you मुझे इस शो पे इनवाइट करने के लिए एंड I hope हम एक वंडरफुल डिस्कशन कर पाएँ uh, जो सबके लिए एजुकेशनल uh, भी हो और इन्फॉर्मेटिव भी हो।
ज़रूर ज़रूर। तो कृपया हमें आपके जर्नी के बारे में बताएं सर, जैसे आप एमबीबीएस से लेके पीजी तक।
सो एमबीबीएस से लेके पीजी तक तो एक ऑलमोस्ट एक लाइफ टाइम की तरह है uh, सुपेश, क्योंकि जब हम एंटर करते हैं तो हम बच्चे होते हैं, हमें ये भी नहीं पता होता है कि एक डॉक्टर बनना क्या है, एक ह्यूमन बॉडी से डील करना क्या है, हमें क्या-क्या चैलेंजेस फेस करने पड़ेंगे।
<laughs> ओके।
और वो फर्स्ट डे जब हम डाइसेक्शन हॉल में स्टेप इन करते हैं, जहाँ हमें डेड बॉडी को कट करना होता है, वहाँ से शुरुआत होती है कि ह्यूमन बॉडी क्या होती है, ह्यूमन बॉडी को किस तरह रिस्पेक्ट करते हैं। तब तक हमने सिर्फ बायोलॉजी टेक्स्ट बुक्स में पढ़ा होता है और फिर वहाँ से एक जर्नी शुरू होती है जहाँ हम चीज़ों को समझते हैं, पेशेंट्स को ट्रीट करना जानते हैं।
हम्म।
एक सो कॉल्ड डॉक्टर बन के हम एमबीबीएस के बाद बाहर निकलते हैं, तब भी ये कॉन्फिडेंस नहीं होता कि हम रियली सबको ट्रीट कर पाएंगे क्या, हम आ, आ, उतने ज़िम्मेदार हैं क्या जितनी जिम्मेदारियाँ सोसाइटी या पेशेंट हमको देती हैं। फिर एक पोस्ट ग्रेजुएशन का स्ट्रगल आता है, एंट्रेंस एग्जाम से लेके पोस्ट ग्रेजुएशन की पूरी residency जो स्पेशली भारत में बहुत टफ होती है।
ओ
तो उसमें हम सारी चीज़ें हम हार्डवर्क करके हम जेन्युइनली जो चीज़ें हमें लाइफ पर प्रैक्टिस में यूज़ आएंगी वो सीखते हैं और फिर हम बाहर निकलते हैं।
ओके
That is when you know हम एक बच्चे से लेके एक अडल्टहुड का एक एंटायर पीरियड जो है वो एक्चुअली हम एमबीबीएस में एक अलग लाइफ टाइम गुजारते हैं, एमबीबीएस से लेके पीजी तक। और ये जो लाइफ टाइम गुजरती है ये फिर हमें आगे के पूरे लाइफ भर काम आती है।
ओके ओके, काफ़ी एक्सपीरियंस ये आप।
आपको सिखाती है। और फिर आपने पीजी और ये सब उसके बारे में थोड़ा सविस्तर में बता सकते हैं आपने कहाँ से किया है?
सो पोस्ट ग्रेजुएशन मेरा MBBS Lokmanya Tilak medical college जो जनरली लोग सायन हॉस्पिटल के नाम से जानते हैं, मेरी एमबीबीएस वहाँ से, जिसे हम अंडर ग्रेजुएशन बोलते हैं।
ओके।
और फिर पोस्ट ग्रेजुएशन और डीएम इन cardiology, ये दोनों चीज़ें मैंने नायर हॉस्पिटल या टोपीवाला नेशनल medical कॉलेज से की है।
हाँ, हाँ।
तो फॉर्चुनेटली सौभाग्यवश मेरी पूरी medical एजुकेशन जो है वो मुंबई में ही हुई।
ओह!
अंडर ग्रेजुएशन सायन हॉस्पिटल से, फिर post graduation on DM cardiology Nair में। उसके बाद मैं दो साल तक नायर में एज ए लेक्चरर भी जुड़ा रहा cardiology में। तो इसलिए काफ़ी समय 2001 से लेके 2016 तक का समय मैंने म्यूनसिपल हॉस्पिटल्स में बॉम्बे में बिताया है।
Okay, okay.
और ये जर्नी जैसे मैंने कहा एमबीबीएस में सीखने से लेके पोस्ट ग्रेजुएशन में काम करने से लेके फिर फाइनली लेक्चररशिप में सिखाने तक की जर्नी थी, जिसमें कई चीज़ें सीखी, कई गलतियाँ की, कई डांट सुनी, कई ऐसे जगहों पे सोया और ऐसे जगहों से खाया जहाँ हम कभी इमेजिन भी नहीं करते थे कि यहाँ भी सो सकते हैं, यहाँ से भी खा सकते हैं।
Okay, okay. हुँ, हुँ, हुँ। ओके। ओह!
बट I think ये सारी जर्नी आपको इवॉल्व करती है, आपको एक बेटर डॉक्टर बनाती है, एक बेटर ह्यूमन बीइंग बनाती है। And definitely day by day आप जब प्रैक्टिस करते हैं बाहर निकल के, तो आप रियलाइज़ करते हैं कि हर वो एक्सपीरियंस आपको एक बेहतर पर्सन बनाता है, जिससे आप पेशेंट्स को बेहतर ट्रीट कर पाते हैं।
तो आपको तैयार कर रहा था मतलब वो बाद में रियलाइज़ होता है।
बिल्कुल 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 सुपेश, बिल्कुल।
<laughs> ओके, ओके। हाँ, हाँ, हाँ। तो आपका एक टिपिकल वर्किंग डे या वर्किंग वीक कैसे होता है?
सो टिपिकल वर्किंग डे अब you know for majority of us as doctors I don't think कि हमारा कोई टाइम शेड्यूल है कि हम नौ से पाँच ही ड्यूटी करते हैं या हम आठ से चार ही ड्यूटी करते हैं।
Right, right.
और सोसाइटी हमसे ये उम्मीद भी करती है कि अगर आप डॉक्टर हो तो भले रात में दो बजे हैं या सुबह में छः बजे हैं, आप अवेलेबल होने चाहिए, आपको उनके फ़ोन या मैसेजेस को रिस्पॉन्ड करना चाहिए। इसलिए हमारा कोई टिपिकल वर्किंग आवर्स या टिपिकल वर्किंग डे नहीं है, इंक्लूडिंग uh, जैसे हम अभी बात कर रहे थे, हम भले सैटरडे हो या संडे हो, कोई ऑफिशियल हॉलीडे नहीं है, कोई वीकेंड नहीं है।
Hmm, hmm, hmm. Sunday.
आप जब तक शहर के बाहर नहीं हैं या जब तक आपने ऑफिशियली छुट्टी नहीं ली हुई है, आपको हर टाइम अवेलेबल रहना है। तो एक काम होता है ट्वेंटी फोर Seven आपको अवेलेबिलिटी तो रखनी है, आपका फ़ोन हमेशा आपके साथ रहना है, आपको मैसेजेस के response as promptly as possible, specially field to field भी वेरी करता है।
Oh! 24/7 आप available. <chuckles>
मैं cardiologist हूँ तो मेरे लिए बहुत ज़रूरी है कि नहीं मैं एक फ़ोन भी मिस करूँ तो मेरे मन में चिंता होने लगती है कि नहीं कोई इंपॉर्टेंट Call तो नहीं था, कहीं किसी की जान को खतरा तो नहीं है।
Right, right. Okay, okay.
तो वो स्पेशलिटी टू स्पेशलिटी भी वेरी करता है, लेकिन I am sure for most doctors ये काफ़ी चैलेंजिंग है। एंड एक दुनिया ऑफलाइन है जहाँ हम क्लिनिक या हॉस्पिटल में रहते हैं, और फिर एक दुनिया ऑनलाइन भी है जहाँ एक व्हाट्सएप क्लिनिक चलती है, जब आप सारी चीज़ों, सारे रिपोर्ट्स का मैसेज करना, कल के अपॉइंटमेंट्स देना, सो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हमारे एक टिपिकल वर्किंग वीक में या डे में होती हैं, जो शायद एक नॉर्मल इंसान के लिए नहीं है।
Hmm, hmm. Okay. <chuckles>
जैसे for most people WhatsApp is a source of entertainment या message, Gossip, chat.
Hmm, hmm, hmm. Entertainment, gossip, chat. <chuckles>
मेरे लिए व्हाट्सएप एक मेरे इनहेरेंट काम का एक बहुत इम्पॉर्टेंट सोर्स है।
इम्पोर्टेंट है। ओ
तो ये I think काफ़ी सारे डिफरेंसेस हैं जो हमारे में और एक रूटीन जॉब में होते हैं।
ओके। अ, हम डिस्कस करना चाहते हैं इस एपिसोड में जो मेन टॉपिक है अपना, जो है hypertension. तो ये क्या होता है और मतलब क्या इसका रीज़न है main?
So hypertension I am sure Supesh आज uh, मेरे लिए या आपके लिए या हमारे लिए एज अ सोसाइटी हम जब ब्लड प्रेशर की बात करते हैं तो हम सारे लोग अनफॉर्चुनेटली uh, ये इतनी कॉमन इशू है कि हम सब जानते हैं अब कि ब्लड प्रेशर क्या होता है।
हम्म हम्म।
हमारे सबके या तो इमीडिएट फैमिली में या क्लोज फैमिली में या फ्रेंड्स में कोई ना कोई पेशेंट ज़रूर है जिसे या तो ब्लड प्रेशर है, वो उसकी दवाइयाँ ले रहा है या फिर अनफॉर्चुनेटली उसके कारण उनको कोई ना कोई कॉम्प्लिकेशंस हुई है।
ओके।
इसीलिए I think blood pressure तो अब एक कॉमन एंटिटी हुई है। इनफैक्ट जब स्टडीज़ भी इंडिया में हुई हैं सारे अडल्ट पॉपुलेशन में apparently almost one third to one fourth, so one out of every three और at least one out of every four adult Indians actually is suffering from blood pressure right now.
हम्म हम्म। oh
हम में से कई लोगों को पता है, कई लोगों को नहीं पता है, बट ये इंसिडेंस है जो इंडिया में मल्टीपल स्टडीज़ में पता चला है। सो ये इतनी कॉमन एंटिटी है।
ओके।
ब्लड प्रेशर जैसे कि वर्ड इंडिकेट करता है, ब्लड प्रेशर एक्चुअली हमारी नसों के प्रेशर को इंडिकेट करता है। तो जो भी हमारी सिस्टमिक आर्टरीज़ हैं, जो हमारी सिस्टमिक वेसल्स हैं, जो पूरे बॉडी में ब्लड पहुंचाती हैं, उनके अंदर का प्रेशर जब बढ़ जाता है तो उसे हम ब्लड प्रेशर नाम की बीमारी का नाम देते हैं।
हम्म हम्म। Okay okay. हमने सुना है कि एक प्राइमरी hypertension होता है, सेकेंडरी hypertension होता है, तो ये क्या होते हैं?
सो प्राइमरी hypertension, ये वो जिसे हम मेडिकली एसेंशियल hypertension भी बोलते हैं, ये वो कॉमन टाइप का hypertension है।
ओके।
जैसे हम जनरली सोचते हैं कि जिसे भी ब्लड प्रेशर है वो जनरली एल्डरली लोग होते हैं, कॉमनली uh, वो 50-55 प्लस के एज ग्रुप में ही लोगों को अफेक्ट करता है। और जब इस एज ग्रुप में जनरली हमें बीपी की पहली बार uh, शिकायत पता चलती है या हम treatment करते हैं तो for a majority of the cases हमें लगता है कि नहीं, इसका कोई अलग रीज़न नहीं है, ये एज रिलेटेड या एक बॉडी की एक पर्टिकुलर प्रोफाइल रिलेटेड ये ब्लड प्रेशर है और इसे हम प्राइमरी hypertension बोलते हैं, जहां ब्लड में या किडनी में या हार्मोन्स में हमें कोई दूसरा रीज़न नहीं पता चलता।
हम्म हम्म। नहीं मिलता। ओके okay.
ये एक so called age related blood pressure है जो एसेंशियल hypertension या प्राइमरी hypertension कहलाता है।
हम्म हम्म।
लेकिन कुछ लोग होते हैं, जैसे आप देखेंगे बच्चे हैं, पंद्रह साल का बच्चा है, अठारह साल का बच्चा है, तीस साल की लड़की है, पच्चीस साल का लड़का है।
ओके।
वेरी अनकॉमन इस एज में कि किसी का ब्लड प्रेशर जो है वो एक सौ अस्सी है या दो सौ दस है या एक सौ साठ है।
ओ ओके।
तो जब ये वैल्यूज़ हमें इतने हाई ब्लड प्रेशर के एट अ वेरी यंग और at a very uncommon age मिलते हैं, यंग का हर किसी का अपना डेफिनेशन है, हमारे लिए एज अ cardiologist एनीवन जो फिफ्टी के नीचे है वो हम यंग इंडिविजुअल में काउंट करते हैं।
हम्म हम्म। ओके।
तो जिसे भी फिफ्टी के नीचे है और अगर उसे ब्लड प्रेशर काफ़ी हाई है तो हमेशा ये कोशिश करते हैं कि शायद इस ब्लड प्रेशर का एज के अलावा कोई और रीज़न हो, और इसलिए तब हम मल्टीपल टेस्ट करते हैं, किडनी से लेके हार्मोन से लेके बॉडी की प्रोफाइलिंग से लेके, जहाँ हम कई बार पता करना चाहते हैं कि कोई और रीज़न तो नहीं है जिसके कारण इनको बीपी बढ़ रहा है और शायद ये रीज़न ठीक करने से इनका ब्लड प्रेशर क्योर हो जाए।
हम्म हम्म। ओके।
सो ये जो बीपी का प्रकार होता है उसे हम सेकेंडरी hypertension बोलते हैं।
मतलब एक रीज़न रहता है जिसके वजह से ये हो रहा है बीपी का।
एक रीज़न होता है, जैसे किसी को थायराइड का इशू है और वो थायराइड जो है वो बीपी को बढ़ा रहा है, तो अगर आप थायराइड को ठीक कर लेते हैं तो ब्लड प्रेशर ठीक हो जाएगा।
ओके। Okay, okay.
मुझे अगर किडनी की प्रॉब्लम हो गई तो किडनी की प्रॉब्लम के कारण मेरा बीपी बढ़ रहा है, तो वो किडनी की प्रॉब्लम ठीक हो जाए तो शायद मेरा ब्लड प्रेशर ठीक हो जाए।
हम्म हम्म।
सो ऐसे सब कॉजेज़ को हम सेकेंडरी hypertension बोलते हैं।
Okay, okay. Secondary hypertension. Okay, okay. और ये risk factors क्या होते हैं hypertension के लिए?
सो um, सच कहूँ तो uh, सुपेश, एक टाइम था जब हम टेक्स्ट बुक में पढ़ते थे, कुछ डिफाइंड risk factors थे um, और कुछ चीज़ें कॉमनली लोगों को भी पता है कि हाँ हमारी डाइट अनहेल्दी होती जा रही है, हमारी लाइफस्टाइल सिडेंट्री होती जा रही है, हम ज़्यादा फिजिकल एक्टिविटी नहीं कर पाते हैं, आ, आ, हमारी एक फैमिली हिस्ट्री कई बार एक बहुत स्ट्रांग होती है, हर फैमिली मेम्बर को ब्लड प्रेशर है या एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट फैमिली मेम्बर्स को ब्लड प्रेशर है, ओबेसिटी है, मोटापा है, एक पर्टिकुलर एज है, जैसा मैंने बोला फिफ्टी फाइव सिक्सटी के बाद काफ़ी कॉमन है कि लोगों को ब्लड प्रेशर होता है।
हम्म फिफ्टी फाइव।
तो ये कन्वेंशनल risk factors हैं जो हर किसी को पता है, जो हर कोई जानता है।
हम्म हम्म हम्म। हर किसी को होता है।
कुछ अनकॉमन risk factors हैं, not uncommon, a little people are unaware, not aware people, लोगों को लगता है कि नहीं ये कोई इशू नहीं है।
हम्म हम्म। Not aware, okay.
जैसे कि स्ट्रेस फॉर एग्जांपल, हम सब सोचते हैं स्पेशली शहरों में कि स्ट्रेस तो नॉर्मल है, uh, ये तो हमको डील करना ही है, बट स्ट्रेस अपने आप में एक बीमारी है uh, जो हमारे फिजिकल बॉडी को भी कई तरह से अफेक्ट करती है।
हम्म हम्म। हम्म
Lack of sleep for example, so irregular sleep hours.
Okay.
हम बहुत बार सोचते हैं स्पेशली सोशल मीडिया के चलते कि रात में हर कोई बारह बजे के बाद सो रहा है, एक बजे के बाद सो रहे हैं, लिमिटेड आवर्स ऑफ स्लीप मिल रही है, इरेगुलर स्लीप मिल रही है, आपके स्लीप का पैटर्न डिस्टर्ब हो रहा है रात में।
हम्म हम्म।
Prolong sitting hours like for example, हम में से काफ़ी लोग हैं जिनकी डेस्क जॉब्स हैं, हम ज़्यादा मूव नहीं करते हैं, हम छः आठ घंटे हम सोचते हैं कि हम आधा घंटा walking कर रहे हैं, लेकिन फिर भी उसके अलावा दिन के दस घंटे ग्यारह घंटे हम एक ही जगह पर बैठे हैं।
राइट। हम्म हम्म बैठे ही है।
तो ये सब risk factors भी हैं ब्लड प्रेशर के जो लोगों को अभी तक अवेयरनेस नहीं है, लेकिन वो उतने ही इम्पॉर्टेंट हैं जितने बाकी नोन और कॉमन risk factors हैं।
ओके। Okay, okay. जैसे आपने बोला सेडेंटरी लाइफस्टाइल मतलब बैठ बैठ के, वो तो काफ़ी बार मतलब अंडर एस्टिमेट कर जाते हैं लोग कि मैं तो कुछ exercise करूँगा या फिर walking करूँगा, पर जितना घंटे बैठते हो तो उसका कोई कैलकुलेशन ठीक से नहीं होता।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। इनफैक्ट सुपेश, ये लाइन अब बहुत कॉमन है and I think more and more people should be aware. हम जो भी लेक्चर्स लेते हैं अब कार्डियक risk factors को इन जनरल हम बोलते हैं कि sitting is the new smoking.
हम्म। हम्म ओ ओके।
तो आ, हम सब समझते हैं कि smoking करना बुरा है, वो एक रिस्क फैक्टर भी है ब्लड प्रेशर का अपने आप में या heart डिजीज़ का, but specially now for most of us, जैसे इस चेयर के ऊपर अगर मैं एक सिगरेट रख दूं, एक अल्कोहल की बॉटल रख दूं, एक पिज़्ज़ा बर्गर रख दूं और आपको पूछूं कि सबसे डेंजरस आपके बीपी के लिए या heart के लिए क्या है, तो most of us will think कि शायद वो दारू होगी या वो सिगरेट होगा, but it is actually the chair.
hmm hmm. हम्म हम्म। सिगरेट।
So sitting उतना ख़राब है जो आ, हमें उस तरह आइडेंटिफाई करना चाहिए।
ओ।
इसलिए आज आप देखेंगे तो जो भी रिसेंट फिटनेस बैंड्स हैं, फिटनेस वॉचेज़ हैं, स्मार्ट वॉचेज़ हैं, वो आपको एक बज़र देती हैं कि time to move, time to stand.
स्मार्ट वॉचेस में। हाँ हाँ। Okay. Right right right.
तो वो भी आपके ओवरऑल फिटनेस के लिए उतना ही ज़रूरी है जितना हम बाकी नोन चीज़ों का ध्यान रखते हैं।
हम्म। Okay okay. और कई कई कंपनीज में मैंने देखा है कि एक अर्गोनॉमिक्स का उनका एक अलार्म रहता है कि इतना टाइम हो गया अभी आप खड़े रहिए <laughs> exercise कीजिए, तो वो भी काफ़ी हेल्पफुल है।
बिल्कुल। बिल्कुल, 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 बिल्कुल। तो वो हमने एज इन स्पेशली ये लास्ट फाइव टू टेन इयर्स में जब लोगों ने चीज़ों को समझने की कोशिश किया कि क्यों इतनी इंसिडेंस बढ़ रही है, कौन से फैक्टर्स हैं जो हमें नहीं पता है या जो लोगों को अवेयर नहीं है, जिनसे अभी भी वो अफेक्ट हो रहे हैं या जिनसे उनकी बीपी की या heart डिजीज़ की रिस्क बढ़ रही है।
हाँ हाँ।
तो ये सारे फैक्टर्स थे जो पता चले।
हम्म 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 हम्म।
और इसलिए आज हम जब भी यंग जनरेशन में बात करते हैं या हम सोशल प्लेटफॉर्म्स पे बात करते हैं तो हम अपनी तरफ से कोशिश करते हैं कि हम लोगों को कॉमन और थोड़े से जो अवेयर नहीं है ये दोनों risk factors के बारे में बताएं, जिससे कि लोग अपने health का सही तरीके से ख्याल रख पाएँ।
दोनों रिस्क फैक्टर। ओके ओके। हम्म हम्म हम्म। राइट, जैसे अवेयरनेस बढ़ेगा तभी वो उसके एक्शन ले पाएंगे।
बिल्कुल, इसीलिए you know आपके तरह के प्लेटफॉर्म्स, ये ये videos, they are more like a message कि हाँ नहीं ये चीज़ें हैं।
Right right.
होपफुली अगर दस लोगों ने भी सुन के कोई चेंज कर लिया तो हम सबका जो पर्पज़ है वो सॉल्व हो जाता है।
Right sir.
Supesh.
Okay. और ये hypertension के अलग अलग स्टेजेस क्या होते हैं, मतलब कब ऐसे पता चलता है कि अभी बोल सकते हैं कि इसको अभी hypertension हो गया किसी पेशेंट्स को?
सो मेडिकली स्टेज वन <clears throat> कुछ सोसाइटीज़ हैं जो स्टेज वन, स्टेज टू, स्टेज थ्री में डिफाइन करती हैं।
ओके।
सोसाइटीज़ मतलब दुनिया भर में medical सोसाइटीज़ हैं, जैसे यूरोपियन, अमेरिकन, इंडियन, कनेडियन, जिनको यूनिवर्सली फॉलो किया जाता है।
हम्म हम्म हम्म। ओके।
हर एक सोसाइटी अपनी तरह से अलग अलग बीमारियों को क्लासीफाई करती है, स्टेज करती है। कुछ सोसाइटीज़ हैं जो अभी भी बीपी को या ब्लड प्रेशर को स्टेज वन, टू, थ्री में क्लासीफाई करती है और एक बॉर्डर लाइन ब्लड प्रेशर मानती है जो स्टेज वन के पहले की है।
ओके। हम्म हम्म।
तो जैसे मुझे पता चला जस्ट कि मुझे ब्लड प्रेशर है, लेकिन वो उस लेवल का नहीं है जिसे दवाइयों की ज़रूरत है, वो सिर्फ लाइफस्टाइल से ठीक हो सकता है।
ओके। हम्म हम्म।
तो जनरली ये प्री हाइपरटेंसिव या बॉर्डर लाइन hypertension या just to reach stage one hypertension होता है।
ओके ओके।
और फिर बीपी के मेजरमेंट के हिसाब से 140 टू 160, 160 टू 180 अगर सिर्फ हम अपर बीपी, सिस्टोलिक बीपी का मेजरमेंट रखें, एंड 180 प्लस, तो depending on what the reading is at the time of presentation, and इस पे भी ये डिपेंड करता है कि उसके साथ साथ कोई कॉम्प्लिकेशन है या नहीं।
हम्म हम्म। सिस्टोलिक बीपी। हाँ हाँ। हम्म हम्म।
जैसे मुझे ब्लड प्रेशर भले 150 160 का है, लेकिन मुझे मल्टीपल टारगेट ऑर्गन्स में डैमेज हो गया है, ब्रेन में, heart में, किडनीज में, तो मैं एक एडवांस स्टेज पे हो जाऊंगा ब्लड प्रेशर के।
ओ ओके ओके। हाँ हाँ हाँ। ओके।
While a same person with a similar BP लेकिन अभी तक कॉम्प्लिकेशंस नहीं हुए हैं तो उसका स्टेज जो है वो थोड़ा सा लोअर रहेगा।
hmm hmm.
तो generally higher the BP higher the stage, और कॉम्प्लिकेशंस के साथ साथ भी आपकी स्टेजिंग जो है वो बढ़ती जाती है।
Okay okay. हम्म हम्म। Okay okay. पर मतलब इसमें कोई पर्टिकुलर रीडिंग होती है जैसे 140 के ऊपर चला गया या
यस, सो कन्वेंशनली अल्दो इसमें भी बीच बीच में कई कंट्रोवर्सीज उठती रहती हैं, बट आई थिंक आज भी यूनिवर्सली हम जो फॉलो करते हैं वो 140 बाई 90 को हम मानते हैं कि अगर 140 से बाई 90, मतलब 140 बाई 90 के ऊपर आपका ब्लड प्रेशर हर बार है या कंसिस्टेंटली है या at least majority of the times है, तो मुझे ब्लड प्रेशर है।
ओके। हम्म हम्म हम्म, ओके।
ये डिपेंड करता है कि हम घर पे मेजर कर रहे हैं या हम क्लिनिक या हॉस्पिटल में मेजर कर रहे हैं।
हम्म हम्म।
घर के बीपी के मेजरमेंट के लिए हम एक सौ पैंतीस पचासी, one thirty five eighty five को अपर लिमिट ऑफ नॉर्मल मानते हैं, एंड, uh, ऑफिस या हॉस्पिटल क्लिनिक के मेजरमेंट को हम वन फोर्टी नाइन्टी को नॉर्मल मानते हैं।
ओके।
अप टू दैट इज़ आप उस स्टेज पे हैं जहाँ दवाइयों की ज़रूरत नहीं है या आप स्टेज वन hypertension में नहीं हैं, एंड उसके ऊपर जब मेजॉरिटी ऑफ द रीडिंग्स हैं तो इसका मतलब है कि आपको ब्लड प्रेशर है, जो सिर्फ लाइफस्टाइल नहीं, जिसे लाइफस्टाइल प्लस दवाइयाँ दोनों की ज़रूरत है।
हम्म हम्म हम्म, है। दोनों के। ओके ओके और इसमें दोनों इंपॉर्टेंट है जो ऊपर का सिस्टोलिक और डायस्टोलिक दोनों ही।
सिस्टोलिक, यस, और डायस्टोलिक, बिल्कुल बिल्कुल सुपेश।
Okay okay.
सो दोनों रीडिंग्स इंपॉर्टेंट हैं। कुछ एज ग्रुप्स में, जैसे स्पेशली एल्डरली लोगों में बहुत कॉमन है कि उनका सिर्फ सिस्टोलिक बीपी बढ़ता है, उनका डायस्टोलिक बीपी नहीं बढ़ता है।
ओके। ओके।
जनरली उनकी diastolic BP 60 to 80 maximum 90 के रेंज में होती है, जबकि यंग पॉपुलेशन में कई बार चीज़ें रिवर्स होती हैं।
हम्म हम्म हम्म,
तो बहुत कॉमनली हमें यंग पेशेंट्स मिलते हैं जिन्हें हम सिर्फ डायस्टोलिक hypertension बोलते हैं, जहाँ सिस्टोलिक 130 है लेकिन डायस्टोलिक कई बार 100 110 तक मिलता है।
ओके। डायस्टोलिक। ओ। हम्म। ओके।
तो इसलिए दोनों रीडिंग्स देखना इम्पॉर्टेंट है।
हम्म हम्म।
पहले माना जाता था कि नहीं सिर्फ सिस्टोलिक इंपॉर्टेंट है या सिर्फ डायस्टोलिक इंपॉर्टेंट है, लेकिन अब हम जो प्रेजेंट लिटरेचर या साइंस से जानते हैं कि दोनों रीडिंग्स इक्वली इंपॉर्टेंट हैं और दोनों को कंट्रोल करना ओवरऑल हेल्थ और heart के लिए ज़रूरी है।
Okay okay. और ये ब्लड प्रेशर लेने का सही तरीका क्या है? मतलब खड़े होके लेना है, लाइंग डाउन, या फिर रिस्ट के भी मशीन्स आ गए या फिर आर्म का, तो इसमें
राइट। सो सुपेश, दो चीज़ें हैं। एक तो जब आप ऑब्वियसली हम बीपी दो जगह मेजर करते हैं, एक तो हम या क्लिनिक या हॉस्पिटल में मेजर करते हैं जहाँ हम रिलाई करते हैं कि सामने वाला जो डॉक्टर है या नर्स है या जो स्टाफ है वो हमारा बीपी सही तरीके से मेजर करे, वो एक अ, अलग साइंस है।
हम्म हम्म।
But specially for people at home, जो हमारी मेन ऑडियंस है, जो होम बीपी मेजरमेंट्स करते हैं या जिनके पास डिजिटल मशीन्स हैं, I think the right way is कि सबसे पहली बात आप अपनी मशीन को कैलिब्रेट कर लीजिए, उसको एक्यूरेट है कि नहीं वो चेक कर लीजिए, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है तो ये इनएक्यूरेट हो सकती है।
okay. हम्म हम्म।
इट हेल्प्स कि आप अपनी मशीन एक बार अपने डॉक्टर के पास ले जाइए, उसकी रीडिंग और अपने डॉक्टर की फिजिकल रीडिंग को उसी टाइम उसी जगह पे कंपेयर करिए।
ओके। हम्म।
ये नहीं कि आप घर पे चेक करके डॉक्टर के पास जाएंगे दो अलग अलग जगह पे आपका बीपी वेरी कर सकता है। इसलिए ज़रूरी यह है, पहली बात before you start reading also आपको ये पता होना चाहिए कि आपकी मशीन सही है या नहीं।
ओके।
तो डॉक्टर के पास ले जाइए, उसी हाथ में उसी समय दोनों रीडिंग्स चेक कर लीजिए।
हम्म हम्म।
फाइव टू टेन का डिफरेंस जो है वो जनरली एक्सेप्टेबल है। अगर उतना ही डिफरेंस आ रहा है तो आपकी मशीन ठीक है।
ठीक है।
और फिर आप घर ले जाइए। घर पे जब हम बीपी चेक करते हैं तो दो चीज़ों का ध्यान देना है। सबसे पहले ये कि आप हमेशा सिटिंग ब्लड प्रेशर मेजर करें। आ, कुछ ही केसेस हैं जिनमें हमें लाइंग डाउन या स्टैंडिंग बीपी की ज़रूरत पड़ती है। मेजॉरिटी केसेस में हमें सिटिंग ब्लड प्रेशर चाहिए होता है। एंड चूज़ वन आर्म। आप अगर लेफ़्ट से मेजर करते हैं तो हर बार लेफ़्ट से ही मेजर करें, ये नहीं कि इस बार एक हाथ दूसरी बार दूसरे हाथ से चेक करें।
तो हर बार लेफ्ट से करना है।
uh, कोशिश करिए कि जब आप बीपी मेजर करें तो आपके हाथ टेबल पे रेस्ट करते रहें, मशीन टेबल पे रखी हुए, लेग्स ज़मीन पे आराम से रेस्ट करते हुए, आप क्रॉस लेग नहीं बैठें।
ओके। ओके। हम्म हम्म।
आपका बीपी आप खाना खाने के तुरंत बाद या चाय या कॉफ़ी लेने के तुरंत बाद या आप walking या कोई फिजिकल एक्टिविटी करके आए उसके तुरंत बाद मत चेक करिए। So at least half an hour का गैप रखिए। आप resting एकदम रिलैक्स वे में जब रहेंगे तब आपका ब्लड प्रेशर चेक होना चाहिए।
Half an hour okay.
और आइडियली अगर हम थ्री रीडिंग्स ले सकें इस टाइम पे और उन दो लास्ट दो रीडिंग्स का एवरेज ले लें तो ये सबसे एक्यूरेट बीपी का मेजरमेंट रहेगा।
हम्म हम्म हम्म।
And between arm and digital machines I think मेरा एक पर्सनल बायस है कि मुझे आर्म बीपी मशीन ज़्यादा एक्यूरेट uh, uh, लगती हैं बिकॉज रिस्ट वंस थोड़ी नई टेक्नोलॉजी हैं, अभी तक वो उस तरह कैलिब्रेट नहीं हुई है।
Okay okay. लगता है।
जो हम कन्वेंशनली भी मेजर करते हैं वो हमेशा आर्म पे मेजर करते हैं, तो शायद एक बायस है, शायद रिस्ट के मशीन्स भी आगे चल के उतने ही एक्यूरेट हो जाएं, बट इस समय मैं पर्सनली यही रिकमेंड करता हूँ कि नहीं, आप हमेशा आर्म बीपी मशीन खरीदें।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। आम बीपी ओके ओके।
कुछ लोग हैं जिनको आर्म बीपी के कफ से डिस्कम्फर्ट होता है, वो पेन होने लगता है जब वो बीपी मशीन बीपी चेक करती है, उन लोगों के लिए भले वो रिस्ट मशीन यूज़ करें तो it is fine, but for most common use I think arm BP machine is preferred.
हाँ हाँ हाँ। Okay, तो मैं पूछना चाह रहा था कि अ, तीन रीडिंग्स लेने चाहिए एटलीस्ट और उसका एवरेज हमको कंसिडर करना है।
बिल्कुल, जब आप होम बीपी मशीन पे लेते हैं तो ये हम प्रोटोकॉल फॉलो करने पेशेंट्स को एडवाइस करते हैं, और वो भी उससे ज़रूरी ये भी है कि आप मल्टीपल टाइम्स दिन में रीडिंग्स लीजिए, सिर्फ एक बार की रीडिंग नहीं और हर बार सेम टाइम पे लें ये भी ज़रूरी नहीं है।
हम्म हम्म।
हम सबका एक normal day to day time to time भी बीपी का फ्लक्चुएशन होता है, तो इसलिए ये भी ज़रूरी है कि आपका BP multiple times in the day भी चेक हो।
ओके। ओके।
ये सब हर बार नहीं, लाइफ भर इतनी बार नहीं मेजर करना है, बट स्पेशली जब किसी को पहली बार ब्लड प्रेशर है, ये डायग्नोसिस होती है और जब हम Treatment डिसाइड करते हैं तो वो शुरुआत के दस पंद्रह दिन हम regular BP monitoring, different times of the day की बीपी मॉनिटरिंग, ये सारी चीज़ें पेशेंट को समझाते हैं।
हम्म हम्म।
और जो लोग मशीन लेके ये चीज़ें कर पाते हैं उनकी Treatment हम उस तरह फाइन ट्यून कर पाते हैं कि उनके बीपी के लिए जो बेस्ट Treatment हो, जो बेस्ट दवा हो और जिस टाइम पे बेस्ट हो, फिर हम अकॉर्डिंगली दे पाते हैं।
हम्म हम्म।
और जहाँ तक रही ऑफिस बीपी या क्लिनिक के बीपी मेजरमेंट की बात, तो कई बार ये बहुत बार गलती होती है कि हम एक बार बस क्लिनिक में गए, और बीपी हाई आया और या तो डॉक्टर ने दवा शुरू कर दी और या तो पेशेंट ने आ, आ, बोला कि नहीं मुझे ब्लड प्रेशर है तो आप दवा शुरू कर दीजिए, और फिर वो लाइफ लॉन्ग बीपी की दवा लेते रहते हैं।
ओ
तो ये गलती नहीं होनी चाहिए अनलेस किसी का बीपी बहुत हाई है, जैसे 160 के ऊपर है, और या तो ब्लड प्रेशर के साथ आपको कोई कॉम्प्लिकेशंस हैं, जैसे किसी को बहुत सर दर्द है या बहुत चक्कर आ रहा है या किसी को कोई मेजर बीपी रिलेटेड इशू है, तब अलग बात है कि हम दवा सेम टाइम पे शुरू कर दें।
ओके ओके। हम्म हम्म हम्म।
बट जनरली अगर आप हमें माइल्ड बीपी है जैसे 130, 140 एट द मोस्ट 150 या लोअर साइड 80, 90 इवन अप टू 100, तो आ, आ, हम यूजुअली एडवाइस करते हैं कि कभी भी सिर्फ एक मेजरमेंट पे बीपी की दवा न चालू हो।
हम्म हम्म हम्म। ना चालू ओके।
एटलीस्ट मल्टीपल टाइम्स आप क्लिनिक में मेजर करें, मिनिमम 3 टाइम्स, एंड वो रीडिंग्स कैसी आती हैं उसके बेसिस पे ये डिसाइड हो।
हम्म हम्म।
और या तो आइडियल ये है कि हम एक बीपी मशीन ले लें और उससे हमारा बीपी जो है वो घर पे खुद मॉनिटर करें।
Okay okay. जैसे अभी कुछ मशीन्स भी आते हैं जैसे एम्बुलेटरी ब्लड प्रेशर मॉनिटर्स, तो क्या वो काफ़ी रिलायबल है मतलब?
नहीं बिल्कुल। सो एम्बुलेटरी बीपी मॉनिटरिंग एक बहुत ही एक्यूरेट और बहुत ही अच्छी टेस्ट है।
ओके।
जो ये नहीं कि हर किसी को जिसको ब्लड प्रेशर है उसे एम्बुलेटरी बीपी मॉनिटरिंग की ज़रूरत नहीं, लेकिन कुछ केसेस हैं जो चैलेंजिंग हैं, जहाँ मल्टीपल दवाइयों के बावजूद बीपी नहीं कंट्रोल हो रहा है, या फिर बीपी की दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट हो रहे हैं और हमें ये नहीं पता चल रहा कि बीपी सही में है या नहीं है, क्लिनिक में ज़्यादा आता है, घर पे नॉर्मल आता है, ये जब कॉन्ट्रोवर्सीज होती हैं तो वहाँ पर एम्बुलेटरी बीपी मॉनिटरिंग बहुत हेल्प करती है।
हम्म हम्म।
बेसिकली ये 24 आवर बीपी चेकिंग है, जहाँ एक मशीन हमारे हाथ पे रहती है और वो मशीन लगभग पूरे दिन में इंक्लूडिंग नाइट आवर्स में, जब हम नॉर्मली अपना बीपी नहीं चेक कर पाते हैं, ये मशीन आपकी दिन से लेके अगले दिन तक, मतलब पूरे 24 आवर्स लगभग 40 से 45 रीडिंग लेती है और फिर वो पूरे दिन भर का जो ग्राफ है बीपी का आ, और अपने नॉर्मल शेड्यूल में, जैसे मैं जब ऑफिस में हूँ तो मेरा बीपी कैसे है, मैं घर आया, मैं जब वॉक पे गया, मैं जब रात में सोया, तो एक पूरे दिन का एक एक्यूरेट मेजरमेंट मिलता है कि आपका बीपी कैसे फ्लक्चुएट हो रहा है।
ट्वेंटी फोर आवर्स। ओके। हम्म हम्म हम्म।
एंड फिर अकॉर्डिंगली हम उनके बीपी के दवा को और बीपी के दवा के डोज को हम अकॉर्डिंगली डिसाइड कर पाते हैं।
Okay okay. पर उसमें मतलब अपना जो रेगुलर लाइफस्टाइल है, जैसे रूटीन काम है, वो चालू रखना है उस दिन पे।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
ओके ओके।
तो इसलिए हमें रूटीन, जैसे कई लोग हैं जिनका शायद घर पे बीपी नॉर्मल है, ऑफिस में ज़्यादा है, या वाइसा वर्सा है, ऑफिस में वो बहुत रिलैक्स्ड हैं, घर पे स्ट्रेस इतना है कि घर पे बीपी उनका बढ़ रहा है।
ओ। ओके। <laughs>
या कुछ लोग हैं जो जिसे हम you know white coat hypertension बोलते हैं, जिनका बीपी सिर्फ हॉस्पिटल में या क्लिनिक में ज़्यादा है और घर पे या ऑफिस में शायद बिल्कुल नॉर्मल रहता है।
हाँ हाँ हाँ।
तो इन सर्कमस्टेंसेज में ये एम्बुलेटरी बीपी मॉनिटरिंग हमें बहुत हेल्प करती है, क्योंकि फिर और प्लस ये हमें दिखता नहीं।
हम्म हम्म।
जैसे मुझे अगर एम्बुलेटरी बीपी मॉनिटर लगा है तो मुझे ये नहीं दिख रहा है कि मेरी बीपी क्या आ रही है, तो वो जो एंग्जाइटी का फैक्टर होता है कि क्या नंबर आया, कितना आया, ये भी इसमें नलीफाई हो जाता है, क्योंकि आपको पता नहीं कि मशीन क्या रीडिंग ले रही है, और जो भी रिपोर्ट आती है वो 1 से 2 दिन बाद डॉक्टर और पेशेंट दोनों को पता चलती है।
हम्म। Okay okay. Anxiety. Okay. ओके. तो वाइट कोट hypertension जो रहता है उसमें एंग्जाइटी की वजह से भी ये बढ़ते हैं बीपी?
बिल्कुल सुपेश, तो ये बहुत कॉमन है एंड जैसा मैंने कहा बहुत कॉमन ये उस चीज़ का भी रीज़न है कि कई लोगों को क्यों गलत बीपी की दवा शुरू हो गई है और उनको बाद में लगता है कि अरे मुझे तो ब्लड प्रेशर था ही नहीं और मैं फिर भी दवाइयाँ ले रहा हूँ, क्योंकि उन्हें टिपिकली ये वाइट कोट hypertension होता है जहाँ उनका बीपी सिर्फ इसलिए बढ़ा है क्योंकि वो डॉक्टर के पास गए और वो टेंशन में थे या वो एंग्शियस थे कि पता नहीं क्या रीडिंग आएगी, पता नहीं मुझे क्या होगा, और उस वजह से ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है।
ओके। हम्म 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 हम्म। white coat hypertension. हम्म हम्म, ओके ओके। और अ, ये मास्क्ड hypertension क्या होता है?
So masked hypertension reverse of white coat hypertension है Supesh. So white coat hypertension में हॉस्पिटल में बीपी ज़्यादा आता है, घर पे नॉर्मल आता है, वाइल मास्क्ड hypertension में हॉस्पिटल में हमेशा बीपी की रीडिंग एक्यूरेट है, नॉर्मल है, वाइल घर की रीडिंग बढ़ी हुई रहती है। इसलिए हम देखते हैं कि नहीं, क्लिनिक में तो हमेशा बीपी कंट्रोल में आ रहा है या कुछ नहीं आ रहा है कि ब्लड प्रेशर है, लेकिन फिर भी इस पर्सन को बीपी रिलेटेड कॉम्प्लिकेशंस हैं, उनके heart के मसल्स थिक हो गए हैं, उनके आई में कोई चेंजेस आ गए हैं जो बीपी रिलेटेड है, उनको बीपी रिलेटेड किडनी डिजीज़ या स्ट्रोक हुई है, और फिर हमें रियलाइज़ होता है कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता कि बीपी हमेशा क्लिनिक में नॉर्मल है और फिर भी ये कॉम्प्लिकेशंस हो रहे हैं।
ओके। हाँ।
And for these people then we suspect कि नहीं, इन्हें शायद मास्क्ड hypertension है और इसलिए भी इनका बीपी जो है वो घर पे मेजर होना फिर ज़रूरी है।
ओके ओके, तो ये काफ़ी मतलब
So it is a reverse white coat hypertension, उसी को हम मास्क्ड hypertension बोलते हैं।
ओके ओके, ये काफ़ी चैलेंजिंग हो जाता है, मतलब समझता ही नहीं कि पेशेंट रीडिंग लेने के बावजूद भी पता नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि आप हॉस्पिटल में हमेशा हॉस्पिटल में हमेशा नॉर्मल आ रहा है, तो ये बहुत बार एक फॉल्स अश्योरेंस हो जाता है कि नहीं बीपी तो ठीक है, जबकि जब वो अपने सेटिंग, जैसा मैंने बोला, हम बहुत लोग हैं, बहुत आजकल जॉब प्रोफाइल्स हैं जहां हम ग्यारह ग्यारह घंटे हम अपने जॉब्स पे हैं, और बहुत सारे जॉब्स अब इतने स्ट्रेसफुल हैं कि शायद जॉब के वक्त हमेशा ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ रहता है उन लोगों का।
हम्म हम्म, ओके। हम्म हम्म।
और जब वो क्लिनिक आते हैं, जब वो रिलैक्स रहते हैं, स्पेशली क्लिनिक में हम इंसिस्ट करते हैं कि नहीं आप पहले बैठ जाइए, आप पंद्रह मिनट रिलैक्स होइए, फिर हम बीपी चेक करते हैं, तो शायद इन लोगों का बीपी क्लिनिक में नॉर्मल आए बट उनका अपने वर्क प्लेस पे या घर पे ज़्यादा आता हो।
हाँ हाँ हाँ। नॉर्मल आ जाए। इसकी treatment के बारे में बात करें hypertension के, तो ब्रॉडली मतलब जैसे हमने सुना है कि लाइफस्टाइल, exercise, तो उसके बारे में थोड़ा हमें बताइए।
बिल्कुल सुपेश, तो हर मॉडर्न मेडिसिन की treatment लाइफस्टाइल से शुरू होती है एंड मैं ये जो एक बायस है लोगों का, इसे भी होपफुली ब्रेक करना चाहूँगा कि lifestyle treatment and modern medicine ये दोनों की एक दूसरे के एंटागोनिस्ट नहीं है, ये एक दूसरे की कॉम्पिटिटर्स नहीं है, इनफैक्ट ये कॉम्प्लीमेंट्री हैं।
okay. ओके।
हमारी भी हर treatment लाइफस्टाइल मेजर्स से ही शुरू होती है, लेकिन हर कोई सोचे कि हम सिर्फ लाइफस्टाइल चेंज करके हमारी हर बीमारी ठीक कर पाएंगे, तो ये एक फॉल्स बिलीफ है जो कई लोगों में मीडिया के ज़रिए या वीडियोस के ज़रिए प्रोपोगेट किया गया है।
हम्म
हर बीमारी का, भले वो heart डिजीज़ हो या cholesterol हो या ब्लड प्रेशर हो या डायबिटीज़ हो, treatment की शुरुआत ज़रूर लाइफस्टाइल चेंजेस से ही शुरू होती है।
ओके।
सो सही समय पे सोना, सही समय पे उठना, एटलीस्ट छः से आठ घंटे नींद लेना, एक रेगुलर फिजिकल exercise की रूटीन बनाना जो उतनी ज़रूरी हो जितनी आपकी ब्रशिंग हो या शावर लेना हो, अपने डाइट पे ऑयल से लेके कार्बोहाइड्रेट से लेके salt से लेके हर चीज़ का कंट्रोल होना, ये उतनी ही ज़रूरी है इवन इन मॉडर्न मेडिसिन जितनी दवाइयाँ देना है।
हम्म हम्म हम्म। ओके। हम्म
तो even for blood pressure mental and physical दोनों हेल्थ पे ध्यान देना हमारी लाइफस्टाइल ट्रीटमेंट <clears throat> को शुरुआत करता है।
हम्म
एंड then जिन लोगों का इसके बावजूद ब्लड प्रेशर नहीं कंट्रोल हो पाता, वहाँ हम मेडिसिन का यूसेज जो है वो करते हैं। सो, आप स्मोक नहीं करें, हम अल्कोहल का इंटेक कम करें, हम टोबैको नहीं चू करें, हम अपनी ओवरऑल फिजिकल एक्टिविटी बनाए रखें, हम अपने वेट को और बाकी ब्लड के पैरामीटर जैसे शुगर और cholesterol को कंट्रोल में रखें, ये सारी चीज़ों से ब्लड प्रेशर की ट्रीटमेंट शुरू होती है।
ओके ओके। हम्म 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 हम्म, शुरू होती है।
और फिर जहाँ इसके बावजूद अगर बीपी कंट्रोल में नहीं है तो फिर हमें दवाइयों की ज़रूरत पड़ती है।
ओके ओके क्योंकि कई बार पेशेंट्स को लगता है कि एक बार बीपी की मशीन चालू कर दी तो मेडिसिन चालू कर दी तो फिर वो लेनी ही है, तो इसलिए I guess avoid करते लोग लाइफस्टाइल पे ज़्यादा डिपेंड।
बिल्कुल, तो ये तो हमारे लिए ये रोज़ के क्लिनिक का चैलेंज है सुपेश, स्पेशली जिस भी पेशेंट को मुझे पहली बार ब्लड प्रेशर की दवा शुरू करनी है तो वो एक बहुत बड़ा बायस होता है जिसके अगेंस्ट मुझे काम करना पड़ता है, उनको कई बार समझाना पड़ता है, रिक्वेस्ट करना पड़ता है, क्योंकि मैं एज अ डॉक्टर समझता हूँ कि इस चीज़ की ज़रूरत क्या है या इम्पोर्टेंस क्या है, बट पेशेंट के मन में इतने सारे बायसेस होते हैं, इतने सारे थॉट्स होते हैं, मैं उन्हें सो साइड इफ़ेक्ट से लेके अब तो हम बीमार हो गए तो अब आ, हमारी लाइफ कम हो जाएगी, ये बीपी के दवा की हमें आदत पड़ जाएगी, आ, शायद हमको ज़रूरत नहीं है फिर भी हमें ये दवा दी जा रही है।
<laughs> ओके। हम्म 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 ओ ओके।
तो ये सारी जो बायसेस हैं, ये स्पेशली जब पहली बार किसी को बीपी की दवा शुरू होती है तो मुझे दवा देना तो ईजी काम है, मुझे पता है कि कौन सी गोली देनी है, लेकिन पेशेंट को कन्विंस करना कि आपको ये बीपी की गोली अब हमेशा लेनी पड़ेगी या एटलीस्ट लॉन्ग समय तक लेनी चाहिए, ये ज़्यादा दिक्कत वाला काम है, ये ज़्यादा चैलेंज होता है एज अ डॉक्टर।
हम्म हम्म ओके। कन्विंस करना। हम्म।
वो दवा कौन सी देना है ये सीख तो आप दस साल में जाते हो, बट उसको कैसे दिलानी है ये आप लाइफ भर सीखते रहते हो हर इंडिविजुअल में।
ये तो हो जाता है। ओके। ओके।
सुपेश, एंड जहाँ तक लाइफ लॉन्ग हर बीपी मेडिसिन की ज़रूरत पड़ती है क्या, ये भी एक गलत मैसेज है। आई थिंक येस, मेजॉरिटी लोगों में ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि <clears throat> जब वो जब हम सारे लाइफस्टाइल मेजर्स कर चुके होते हैं उसके बावजूद उनका बीपी कंट्रोल में नहीं होता तो हमें पता है कि नहीं, इन्हें दवा की ज़रूरत है।
हम्म
उसी तरह जैसे आप या मैं स्पेक्टिकल्स पहन रहे हैं तो इसलिए पहन रहे हैं क्योंकि हमने सारी चीज़ें देख ली करके, लेकिन हमारे आँखों को चश्मे की मदद की ज़रूरत थी और इसलिए हम पहन रहे हैं।
पेन रहे।
सिमिलरली बॉडी को जब तक उस चश्मे की या उस बीपी के दवा की ज़रूरत होगी तब तक उसे लिया जाएगा।
हम्म हम्म।
हम सब ऑफ्थेल्मोलॉजिस्ट के पास जाते हैं, जब हमें चश्मा लगता है वो हमारा नंबर चेक करता है, नंबर चेक करके वो बताता है कि हाँ आपका नंबर कम हुआ है या बढ़ गया है। बस यही नंबर चेक करने वाला हम काम बीपी में भी करते हैं।
ओके।
हम बीपी चेक करते हैं, हाँ किसी का बीपी अगर लोअर देन नॉर्मल आने लगे तो बॉडी अपने आप ये मैसेज दे रही है कि आपकी बीपी की दवा कम हो सकती है या बंद हो सकती है।
हम्म हम्म
तो बहुत लोगों में ये एक फॉल्स अंडरस्टैंडिंग है कि मेरा बीपी तो नॉर्मल आ गया तो इसका मतलब है कि मेरी दवा बंद हो सकती है, विच इज़ नॉट ट्रू.
ओके ओके। हम्म हम्म तो क्यों चार अच्छा।
आपका बीपी नॉर्मल है क्योंकि आप दवा और लाइफस्टाइल को फॉलो कर रहे हैं। अगर सच में आपको बीपी के दवा की ज़रूरत नहीं है तो आपकी बॉडी आपके ब्लड प्रेशर को लोअर देन नॉर्मल करने लगेगी।
हम्म हम्म हम्म।
एंड वो मैं या पेशेंट ये कोई डिसाइड नहीं करता, ये आपकी बॉडी और आपकी रीडिंग्स खुद डिसाइड करती है।
ओके। बॉडी डिजर्व।
मेरे कई पेशेंट्स हैं जिनके सेकेंडरी hypertension थे, लाइक फॉर एग्जांपल जो कॉज था ब्लड प्रेशर का वो ठीक हो गया, उनको बीपी के दवा की आज ज़रूरत नहीं है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म
सिमिलरली कुछ लोग हैं जिनका बीपी प्राइमरीली अनहेल्दी लाइफस्टाइल के कारण होता है और जब उन्हें ये बीपी का एक थोड़ा सा सेटबैक आता है तो वो अपनी लाइफस्टाइल को इतना इम्प्रूव कर लेते हैं कि उनको बीपी के दवा की ज़रूरत नहीं पड़ पाती।
ओके। हम्म हम्म ज़रूरत नहीं है।
ये अनकॉमन है, ये एक्सेप्शंस हैं, they are not the rule. Unfortunately media सिर्फ ये एक्सेप्शंस को हाईलाइट करती है और हर कोई सोचता है कि आ, क्योंकि इनका रिवर्स हो गया या इनको बीपी की दवा की ज़रूरत नहीं पड़ी तो सौ में से सौ लोगों को ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
ओह! ओके।
ये सही नहीं है। लेकिन हाँ, ये ज़रूर पॉसिबल है कि आपकी बीपी की दवा कम हो सकती है।
ओके, ओके।
ये भी पॉसिबल है कि शुरू करने के बाद आपकी बीपी की दवा बंद भी हो सकती है।
बंद भी हो सकती है। Okay. Case to case basis पे डिपेंड है।
case to case और आपकी रीडिंग इट इज़ हंड्रेड में से नाइन्टी लोगों में क्या हुआ ये आपके लिए ज़रूरी नहीं है। आपके लिए क्या होगा ये आपकी बॉडी और आपके रीडिंग्स खुद डिसाइड करते हैं।
हम्म हम्म
इसमें डॉक्टर का भी डिसीजन कुछ नहीं है। जब आपके पास बीपी की मशीन होती है आप खुद उसमें चेक करके देखते हैं कि आपका बीपी नॉर्मल है, लो है या हाई है। अगर हमारा बीपी लोअर साइड जा रहा है तो it is itself an indication कि आपके बीपी की रिक्वायरमेंट आपके दवा की कम हो गई है या ना है।
हम्म हम्म कम हो गई है।
तो ये तो ये कोई सब्जेक्टिव बात नहीं है ना, इसमें कोई डॉक्टर के पास इतना अथॉरिटी या बायस है कि वो आपको लाइफ लॉन्ग एक दवा पे रख पाएगा।
ओके। हम्म हम्म।
लेकिन आपको ज़रूरत है तो डॉक्टर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो आपको उस चीज़ को समझाए और इंसिस्ट करे कि आप उसको फॉलो करें।
Okay, okay. और जब exercise की बात होती है तो कौन सी exercise बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट या बेनिफिशियल है hypertension के लिए?
सो um, जहाँ तक exercise है Supesh, there are some mental exercises जहाँ meditation, योगा, रिलैक्सेशन ये सारी टेक्निक्स आती हैं और कुछ फिजिकल एक्सरसाइजेज हैं।
okay.
फिजिकल में एरोबिक एक्सरसाइजेस को हम सबसे बेनिफिशियल मानते हैं। In fact for most uncontrolled blood pressure patient जब तक बीपी एडिक्वेटली कंट्रोल नहीं होता, हम उनको जो वेट लिफ्टिंग है या जो एक्सरसाइजेज हैं जहाँ पर आपको प्रेशर लगाना है बॉडी में, वो चीज़ों को अवॉइड करने बोलते हैं जब तक आपका बीपी वेल कंट्रोल नहीं है।
hmm hmm. Okay.
But for most of them अगर बीपी जब तक कंट्रोल भी हो रहा है, एटलीस्ट एक बेसिक एरोबिक एक्टिविटी आप शुरू कर सकते हैं। तो 40 to 45 minutes of a walk.
हम्म।
और अगर जो लोग वॉक नहीं कर पाते हैं, मैं मेजॉरिटी मेरे पेशेंट्स को बोलता हूँ एटलीस्ट एक स्टेशनरी साइकिल ले लीजिए।
हम्म
आप 20 मिनट घर पे अगर स्टेशनरी साइकिल भी यूज़ करते हैं तो वो उतना ही इफेक्टिव है जितना एक ब्रिस्क वॉक है।
हाँ हाँ हाँ।
जिनके पास स्विमिंग पूल का एक्सेस है वो स्विम करें।
ओके ओके।
तो any of these three things जिसके लिए कोई जिम या कोई बड़े पार्क की ज़रूरत नहीं है, आप अपने छोटे घरों में भी फॉलो कर सकते हैं। तो इनको आपको ज़रूर अपने रूटीन में डालना चाहिए। और जब बीपी कंट्रोल हो जाए तो at least two to three days of some light weight training.
hmm
So ये नहीं कि हमें बहुत वेट लिफ्ट करना है या हमें बहुत मसल्स बिल्ड करनी है, लेकिन मसल ट्रेनिंग और रेजिस्टेंस ट्रेनिंग जिसे हम बोलते हैं या स्ट्रेंथ ट्रेनिंग, वो एक बीपी कंट्रोल होने के बाद उतनी ज़रूरी है जितनी एरोबिक है।
रेजिस्टेंस ओके।
But two to three days of strength training या resistance training and five to six days of some aerobic physical activity.
hmm card okay okay.
So आप 15 से 20 मिनट भी अगर सिंपल रेजिस्टेंस ट्रेनिंग करते हैं, लोग हमारे you know हम उठक बैठक जो हम पहले करते थे आज उसे स्क्वाट्स बोलते हैं। आप ब्रिजेस करिए, आप सूर्य नमस्कार करिए, आप रेजिस्टेंस बैंड्स ले लीजिए, डंबल्स ले लीजिए।
हम्म हम्म
सी अगर आपको इंटरेस्ट है तो there are n number of solutions in today's day and age.
hmm
ना इंफॉर्मेशन लिमिटेड है ना सॉल्यूशंस लिमिटेड है।
ओके ओके। हम्म हम्म
सबके हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन है अगर आप उसको सॉल्व करना चाहते हैं तो और उसको फॉलो करना चाहते हैं तो।
सॉल्व करना चाहते हो तो।
नहीं तो आपके पास एक्सक्यूजेज हैं तो लाइफ भर आपके पास एक्सक्यूजेज रह जाएंगे।
हम्म एक्सक्यूजेस तो बहुत एक्सक्यूजेस रहेगी। ओके ओके। तो आपको डिसाइड करना है कि ये प्रायोरिटी को किस किसको देनी है ज़्यादा।
बिल्कुल बिल्कुल सुपेश।
Okay okay.
सो अनफॉर्चुनेटली जैसे हम बचपन से ही हमें सिखाया जाता है कि आपको ब्रश करना है, आपको स्नान लेना है, आपको सही समय पे लंच और डिनर करना है, तो ये हमारे रूटीन का एक पार्ट बन जाती है।
हम्म हम्म। Right.
But specially Indian societies में नाउ, पहले तो था लेकिन आज फिजिकल एक्टिविटी को उतनी इम्पोर्टेंस नहीं दी जाती, भले वो स्कूल्स हैं या फिर वो uh, घर हैं। हम अपने बच्चों को उस तरह इनकरेज नहीं करते कि आपकी फिजिकल एक्टिविटी भी उतनी ज़रूरी है जितना आपका ब्रश करना है।
हम्म हम्म हम्म।
आपकी डॉटर है, मेरी डॉटर है, मैं हम उसे ये रिमाइंड करते हैं कि सोने के पहले ब्रश करो, उठने के बाद ब्रश करो, लेकिन हम ये नहीं रिमाइंड करते कि नहीं आपको 20 मिनट आधा घंटा जाके बाहर खेलना भी है।
सोने के फिर।
तो ये बचपन से ही शुरू होना चाहिए, स्कूल से ही शुरू होना चाहिए, फिर हम अडल्टहुड में भी उसे फॉलो करेंगे।
हम्म हम्म हम्म।
और फिर अपने बिजी लाइफस्टाइल में से जिस तरह हम नहाने के लिए समय निकालते हैं, खाने के लिए समय निकालते हैं, I am sure हम अपनी फिजिकल एक्टिविटी के लिए भी समय निकाल पाएंगे सुरेश।
ओके। समय निकाल पाए। ओके ओके। मतलब एक हैबिट बननी चाहिए उस उसके बाद ही मतलब वो लाइफ लॉन्ग वो हैबिट कंटिन्यू होगी।
बिल्कुल, तभी उसका मीनिंग है सुपेश। लोग सोचते हैं कि 3 महीने जिम ज्वाइन करके या 6 महीने जिम ज्वाइन करके या 1 साल कोई फिजिकल एक्टिविटी करके अगर वो कोई बीमारी को कंट्रोल कर पाएंगे या लाइफ लॉन्ग उसे बॉडी से निकाल देंगे, तो ये एक रॉन्ग बिलीफ है।
ओके ओके। ओके।
ओके।
ये जिस तरह आप रोज़ आपको ब्रश करना है जिससे आपके टीथ क्लीन होए, उसी तरह ये आपकी बॉडी की क्लीनिंग है जो आपको रोज़ करनी है for it to make any meaningful impact.
क्लीन हो। हम्म हम्म हम्म। Okay okay. और जैसे walking हो गया तो वो एटलीस्ट आधा घंटा या फोर्टी minutes होना चाहिए, ऐसे नहीं कि
बिल्कुल 40 to 45 minutes for five to six days in a week.
Okay okay.
ये यूनिवर्सली रिकमेंडेड जो सजेशन है, गाइडलाइंस हैं, पेशेंट टू पेशेंट वेरी करता है डेफिनेटली। आप कुछ लोग हैं जो नहीं कर पाएंगे उतना, तो जितना कर पाएँ, something is always better than nothing.
हम्म हम्म हम्म।
मैं 45 मिनट नहीं चल सकता इसलिए मैं 5 मिनट भी नहीं चलूँगा तो तो मुझे कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा।
हम्म हम्म।
और सिमिलरली कुछ लोग हैं जो इतने ट्रेंड हो जाते हैं कि वो दिन में एक सवा घंटे डेढ़ घंटे भी walking कर लेते हैं and their body is fit enough to do it.
ओके। body speed है ना। Hmm hmm hmm.
But generally at least 40 to 45 minutes for 5 to 6 days in a week, ये यूनिवर्सल रिकमेंडेशंस हैं।
Okay okay. और अभी ऐसे जैसे बच्चों में भी देखा है कि वो बाहर तो जा रहे, नीचे जा रहे, पर नीचे भी जाके वो मोबाइल्स में खेल रहे। <laughs> तो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है आगे जाके।
बिल्कुल बिल्कुल सुपेश, और अनफॉर्चुनेटली इंडिया में आ, हम एज अ जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन या एज अ सोसाइटी हमारी सोसाइटी को हर heart रिलेटेड या lifestyle related issue western world से 10 से 20 साल पहले होती है।
ओके। ओ।
सो uh, जैसे when I was, मैं जब ट्रेन होने के लिए अब्रॉड गया तो वहाँ अगर किसी 60 साल के आदमी को भी अगर heart अटैक होता था तो पूरे हॉस्पिटल में वो न्यूज़ होती थी कि अरे 60 साल वाले को heart अटैक आ गया, या 50 55 वाले को आ गया तो तो उनके लिए वो बहुत उस पर रिसर्च करते थे कि इसको इतने जल्दी तकलीफ़ क्यों हो गई।
हम्म हम्म। ओके। ओ, साठ साल में।
और मैं तब इंडिया से गया था ट्रेन होके, जहाँ हमारे लिए 30 साल 35 साल वाले heart अटैक को भी हम ऐसे लेते थे कि हाँ ठीक है, अब ये तो होता ही है, इसमें क्या करें।
ओके। कॉमन हो गया। ओके।
तो इनके लिए जो हमारे लिए फिफ्टीज़ हैं वो उनके सेवेंटीज़ हैं, जो हमारे थर्टीज़ हैं वो उनके फिफ्टीज़ हैं, क्योंकि हमें हर एक बीमारी जो उनको टू डेकेड्स बाद होती है, बीस साल बाद होती है, तो इसलिए हमारे अगर बच्चे ही कंट्रोल नहीं करेंगे तो I am sure by the time they are eighteen, twenty, twenty five years age, वो वो सारे इश्यूज से डील करने लगेंगे जो शायद आज हम चालीस, पैंतालीस या पचास में देख रहे हैं।
ओ। hmm hmm hmm.
तो इसलिए ये आ, सही हैबिट्स होना, एक फ़िज़िकल एक्टिविटी की आदत होना ये, और सही खान पीन पे ध्यान देना, वो बच्चों से ही शुरुआत होनी चाहिए, जो सो that हमारी फ्यूचर जनरेशन एटलीस्ट ये प्रॉब्लम से उतना फेस उनको नहीं करना पड़े जितना हमें करना पड़ रहा है।
ओके ओके। राइट राइट. क्योंकि एक चैलेंज ये भी है कि हमको तो एटलीस्ट आदत है या फिर पता है कि नीचे जाके खेलना है, पर अभी के बच्चों को तो पता ही नहीं, <laughs> तो आगे जाके वो लोग अपने बच्चों को कैसे हो
नहीं नहीं बिल्कुल सुपेश, और घर सका। छोटे होते जा रहे हैं, बाहर के स्पेस कंस्ट्रेंट्स हैं, सिर्फ अर्बन में नहीं रूरल में भी अब ट्रेंड वैसा ही हो गया है।
राइट। हम्म हम्म।
प्लस हर चीज़ का इजी एक्सेस है, कोई चीज़ के लिए आपको दूर चल के नहीं जाना है, हर चीज़ घर पे ऑर्डर हो जा रही है।
हम्म। <laughs>
पहले ये भी walking होती थी कि कम से कम हमें मार्केट जाना है, सब्जी मंडी जाना है, हमें चीज़ें लेने के लिए कहीं दुकान पे जाना है।
आज तो उतनी भी फिजिकल एक्टिविटी, खाना से लेके आपकी शादी तक आप चाहो तो आप ऑर्डर करके हर चीज़ घर से ही कर सकते हैं, ऑनलाइन हो सकती है।
हाँ, हाँ। ऑनलाइन हो गया। <chuckles>
तो इन दैट वर्ल्ड, बट आपकी बॉडी तो वही है जो हज़ारों साल पहले थी।
हज़ारों सालों बिल
आपकी बॉडी ऑनलाइन नहीं हो गई है, आपकी बॉडी का सिस्टम ऑनलाइन नहीं है, उसे उसी फिजिकल रूटीन की ज़रूरत है जो आज से हज़ार साल पहले भी थी। तो अगर हम उसको चैलेंज करेंगे, जब भी हम नेचर को चैलेंज करते हैं एनवायरनमेंट वाइज या फिजिकल बॉडी वाइज, तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस तो आपके फेस करने ही हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। आपको भुगतनी है।
और फिर आपको आ, फिर हम सरप्राइज होते हैं कि अचानक कैसे हो रहा है, क्यों हो रहा है, और हम कई अनरिलेटेड चीज़ों को ब्लेम करते हैं, जबकि the blame starts with us.
हुँ, हुँ। Okay. Right, right. Okay, okay. और meditation फिर इसमें बहुत ज़्यादा हेल्प करता है ब्लड प्रेशर में।
हाँ बिल्कुल। और सुपेश जी, मैं तो ये बिलीव करता हूँ कि meditation को हम कन्वेंशनल फॉर्म में सिर्फ नहीं लें, मतलब हर किसी के लिए meditation का मतलब अलग हो सकता है।
ओके। ओह! ओके।
आ, मेरे लिए मेरी डॉटर के साथ खेलना meditation हो सकता है, आपके लिए म्यूज़िक सुनना meditation हो सकता है, किसी और के लिए फ्रेंड्स के साथ कुछ टाइम बिताना meditation हो सकता है, फैमिली के साथ टाइम, एनीथिंग जो आपकी पर्सनल और प्रोफेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ से अलग है, जो आप अपने लिए करते हैं, जिसे हम मी टाइम बोलते हैं, जो आप जिसमें आप अपने आप को इन्वॉल्व करते हैं, एंजॉय करते हैं।
हुँ, हुँ, हुँ। ओके, ओके। हुँ, हुँ, हुँ। एन्जॉय कर रहे हैं।
जैसे हम बचपन में हम स्कूल तक हम एक हॉबी डेवलप करते हैं, वो कहीं ना कहीं हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के साथ लूज़ हो जाती हैं Supesh.
राइट, राइट।
Every hobby I think is a form of meditation.
hmm, hmm, hmm.
जिनको ड्राइंग पसंद है, जिनको स्कल्पचर पसंद है, जिनको कोई और आर्ट पसंद है, तो ऐसा नहीं, बहुत बार हम meditation जब लोगों को बोलते हैं तो उनको वो एक बहुत बोरिंग सी या वो यू नो प्रीस्ट या साधु रिलेटेड चीज़ें ही लगती हैं, उनको लगता है नहीं नहीं ये तो हमारे लिए थोड़ी ना है, हम अभी इतने बूढ़े नहीं हो गए हैं।
ओके। हाँ, हाँ, हाँ।
But I think every relaxation which is mentally possible is something जो आप meditation ही कहलाते हो उसको। आप आप गाड़ी में आप म्यूज़िक सुनते हैं अपने चॉइस का, तो आपको कई बार लगता है कि चलो अब आप एनर्जाइज हो गए, अब रिलैक्स हो गए, तो वो भी एक तरह का meditation है।
Okay, okay. मतलब रिलैक्स रिलैक्स हो गए। ओके, ओके।
बट येस, जो कन्वेंशनल meditation है, जो कन्वेंशनल योगा है, जो उसे पसंद करते हैं और फॉलो कर सकते हैं, डेफिनेटली उसके अपने एडवांटेजेस हैं, और जो उसे फॉलो करके कर पाएँ उनके लिए वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट treatment है, जिस तरह बाकी की दवाइयाँ हैं।
हुँ, हुँ। Okay, okay. और जैसे किसी ने अभी बीपी का मेडिसिन लेना चालू कर दिया, उसको एटलीस्ट कुछ टाइम रहता है जिसमें वो क अ, कंट्रोल होने के लिए कुछ टाइम लगता है मतलब एटलीस्ट 1 महीना या 2 मंथ्स ऐसे कुछ?
Yes. So generally blood pressure दवाइयाँ शुरू करने के बाद हम यही काउंसिल करते हैं पेशेंट्स को कि इनकी पूरी इफ़ेक्ट आने में कई बार फोर टू सिक्स वीक्स, चार से छः हफ्ते लग जाते हैं, बट इमीडिएट इफ़ेक्ट दिखने में भी एटलीस्ट एक हफ्ते भर से दस दिन का समय लगता है। तो वो ये उम्मीद नहीं करें कि आज बीपी 180 है तो आज रात की हम दवा लेंगे और कल से हमारा बीपी नॉर्मल आने आना शुरू हो जाएगा, बिकॉज <clears throat> उसके लिए फिर हमें बहुत हाई डोज दवाइयों की देनी पड़ेगी जो अपने आप में पेशेंट के लिए ख़तरनाक हो सकता है।
ओके। नॉर्मल हो <chuckles>
और इसलिए हम धीरे धीरे चीज़ों को स्टेप अप करते हैं।
हुँ, हुँ, हुँ।
पेशेंट को समझाना भी ज़रूरी है कि नहीं बीपी कल से ही नहीं कंट्रोल आएगा, उसके लिए थोड़ा समय वेट करना पड़ेगा, बट सेवन टू टेन डेज़ में हमें एटलीस्ट एक फिफ्टी परसेंट से sixty percent response majority patients में दिखने लगता है। एंड जनरली अगर हमारी दवाइयाँ सही हैं और हमने अपने लाइफस्टाइल मेजर्स को भी अडॉप्ट किया तो मोस्ट पीपल शुड एक्सपेक्ट कि हाँ महीने डेढ़ महीने में उनका बीपी जो है वो कंट्रोल हो जाएगा।
Okay okay. BP normal. ओके, तो ऐसा नहीं कि दो दिन हुआ है मेडिसिन चालू किया तो भी मेरा बीपी हाई हो रहा है ऐसे
नहीं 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 सुपेश, तो ये तो जो आप बता रहे हैं ये हमारे लिए क्लिनिक में ये रोज़ का इनकाउंटर है, हम रोज़ ये चीज़ें फेस करते हैं, रोज़ ये समझाते हैं, बट फॉर एवरी पेशेंट ये समझाना ज़रूरी है क्योंकि ये हर पेशेंट के लिए, उसके लिए ये फर्स्ट टाइम है।
ओके। हाँ हाँ हाँ।
हमारे जैसे प्लेटफॉर्म्स पे ये डिस्कशंस कॉमनली नहीं होते हैं, तो किसी को ये अवेयरनेस नहीं है कि हाँ इतना समय लगता है, ये कोई मैजिक पिल नहीं है कि आज लिया और कल से उसने ये स्विच ऑन स्विच ऑफ जैसा नहीं है कि बस बटन दबाया और कल से सब चीज़ नॉर्मल हो गई।
हम्म हम्म ओके राइट। medical
तो एक बॉडी की अपनी सिस्टम है, एक रूल्स हैं जो फॉलो होती हैं और उसी के अकॉर्डिंग फिर हमारा ट्रीटमेंट जो है वो फॉलो होता है।
फॉरवर्ड ओके ओके. और जैसे बीपी के मेडिसिन के बारे में बात कर रहे हैं तो हमने सुना है कि बहुत सारे कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स या एस इनहिबिटर्स, तो ऐसे बहुत सारे डिफरेंट टाइप्स ऑफ मेडिकेशंस है, तो अ, ये कैसे चूज होते हैं, मतलब क्या फैक्टर्स डिटरमाइन करते हैं कि कौन सी टाइप ऑफ medication देनी चाहिए?
सो you know वो भी साइंस के साथ इवॉल्व होता रहा है। um, uh, सुपेश, आज हम फॉर्चुनेट हैं कि हमारे पास मल्टीपल ऑप्शंस हैं बीपी को ट्रीट करने के, जो शायद 25 साल या 30 साल पहले नहीं थे।
ओके।
इनमें से कई सारी मेडिसिन ऐसी हैं जो 25 साल पहले रिसर्च ने पता भी नहीं की थी। आज मल्टीपल ऑप्शंस हैं।
हम्म हम्म
आज हम साइंस में ये भी बिलीव करते हैं कि हर पेशेंट को एक साथ डुअल कॉम्बिनेशन, मतलब जैसे आपने बोला एस इनहिबिटर बीटा ब्लॉकर या ACE inhibitor calcium channel blocker, हम जनरली दोनों दवाइयों पे शुरू करते हैं छोटे छोटे डोज पे और फिर उनका डोज बढ़ाते हैं जिससे किसी एक का साइड इफ़ेक्ट पेशेंट को ज़्यादा नहीं होए।
हम्म हम्म
और ओवरऑल वो मेडिसिन एक दूसरे के लिए कॉम्प्लीमेंट्री भी होती हैं, कुछ इस पार्ट को ठीक करती हैं बीपी के, कुछ दूसरे पार्ट को ठीक करती हैं।
ओके ओके।
तो अब हम जनरली साइंस में ये बिलीव करते हैं कि आ, हमें हर पेशेंट को कोशिश करनी चाहिए कि वो कॉम्बिनेशन थेरेपी से शुरू हो, लो डोज से शुरू हो और फिर धीरे धीरे हम उसकी डोसेज बढ़ाते जाएं जिससे इफ़ेक्ट भी ज़्यादा आए और साइड इफ़ेक्ट भी कम रहे, which is what we want to achieve.
हम्म हम्म हम्म, Okay okay.
और किस तरह चूज़ होना चाहिए तो ये बीपी के लेवल पे भी डिपेंड करता है। बहुत high BP को कई बार मुझे तीन तरह की मेडिसिन शुरू में ही शुरू करनी पड़ती है।
ओ ओके।
कोई यंग पेशेंट है या कोई एल्डरली पेशेंट है तो मैं कोई एक तरह की दवा शुरू करता हूँ। कुछ पेशेंट्स हैं जिनमें उनके रिपोर्ट्स को देखते हुए, उनकी बॉडी टाइप को देखते हुए मैं एक क्लास ऑफ मेडिसिन को प्रेफर करूँगा।
हम्म हम्म हम्म
तो ये फाइन ट्यूनिंग, ये टेलरिंग हम करते हैं depending on the report, depending on the patient profile, and इसलिए इतने सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं और फिर हम अकॉर्डिंग टू द पेशेंट हम उसके लिए जो बेस्ट है उसे चूज़ करते हैं।
okay. ओके ओके तो सिर्फ चार पांच medication के टाइप नहीं, उसमें भी कॉम्बिनेशंस पेशेंट के हिसाब से बहुत।
बिल्कुल बिल्कुल, और उनके हर किसी के एक स्मॉलेस्ट से लेके हाईएस्ट डोज है।
डोज दी ओके ओके।
तो वो patient to patient, reading to reading, side effect profile, acceptance, कि कुछ पेशेंट्स में हम वो दवा देते हैं लेकिन हमें रियलाइज़ होता है कि नहीं, उससे पेशेंट की बॉडी रिएक्ट कर रही है, उसे कोई साइड इफ़ेक्ट हो रहा है, तो फिर हमें वो कॉम्बिनेशन चेंज करना पड़ता है।
हम्म हम्म
तो generally medicine is not like treating a machine.
okay.
यहाँ कोई कैलकुलेटर नहीं है, कोई फिक्स्ड फार्मूला नहीं है।
हम्म।
हर किसी, भले हम इतने सालों से चीज़ों को देख रहे हैं, समझ रहे हैं, फिर भी even for me every patient is unique. I am I can never be, जो डॉक्टर बोले नहीं मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि इससे आपका बिना कोई साइड इफ़ेक्ट के इलाज हो जाएगा, तो झूठ बोल रहा है, because हर पेशेंट की बॉडी अलग है, हर पेशेंट के लिए वो दवा कैसे बिहेव करेगी, आपको किस लेवल पे कंट्रोल आएगा, ये पेशेंट की बॉडी ही डिसाइड करती है और हमें समय के साथ ही पता चलता है।
Okay okay. तो बीपी मेडिसिन्स में हमने सुना है कि स्टैटिन्स रहते हैं, ब्लड थिनर्स चालू किए पेशेंट को, तो ये क्या होते हैं?
सो जनरली ब्लड प्रेशर के लिए नहीं, स्टैटिन्स cholesterol की दवाइयाँ हैं, blood thinners like the word says, ये ब्लड थिनर्स हैं जो जिन पेशेंट्स को heart अटैक या स्ट्रोक या किसी तरह का क्लॉट बॉडी में हुआ है या किसी तरह की नसों में ब्लॉकेज है तो उन्हें ब्लड थिनर्स की ज़रूरत पड़ती है।
okay.
उन्हीं पेशेंट्स को स्टैटिन्स की भी ज़रूरत पड़ती है।
हम्म।
बीपी के साथ कई बार ये दवाइयाँ कॉमनली समझी जाती हैं कि साथ में ही हैं, क्योंकि बहुत मेजॉरिटी पेशेंट्स हैं जिनको ब्लड प्रेशर है, उनको साथ में cholesterol भी है, उनको कोई ना कोई नसों में ब्लॉकेज या क्लॉट भी है, और इसीलिए ये दवाइयाँ उनको साथ में चलती हैं।
ओके ओके।
लेकिन ये दवाइयाँ तीन अलग अलग पर्पज़ के लिए हैं। आ, मुझे अगर सिर्फ ब्लड प्रेशर है, मेरा cholesterol ज़्यादा नहीं है या मुझे अभी तक कोई नसों में ब्लॉक नहीं हुआ है, तो मुझे स्टैटिन या ब्लड थिनर की ज़रूरत नहीं है, मुझे सिर्फ बीपी दवाइयों की ज़रूरत है।
हम्म हम्म Okay okay. अगर बीपी के चांस यंग जैसे कि ऑडियंस है हमारे, तो उन्हें जैसे उनको पता है कि फैमिली में है तो फिर हमें चांसेस ज़्यादा है, तो वो लोग क्या कर सकते हैं जिससे वो अपने चांसेस कम करे या फिर डिले कर सके hypertension होना उनको?
सो आई थिंक सुपेश, सबसे ज़रूरी बात यह है कि हम अवेयर रहें कि ब्लड प्रेशर तभी पता चलता है, जैसे आपने शुरुआत में भी बोला कि ये साइलेंट किलर है, तो इसे साइलेंट किलर इसलिए बोलते हैं क्योंकि 80% ऑफ पेशेंट्स, मतलब 100 में से 80 लोगों को जिनको ब्लड प्रेशर है, उन्हें उसके कोई सिम्टम्स नहीं होते।
राइट। हम्म
कोई आ, ना, हम जनरली लोगों का ये भी एक बहुत बड़ा मिथ है, एक मिसअंडरस्टैंडिंग है कि मुझे बीपी कैसे हो सकता है जब मुझे सर में दर्द नहीं है, जब मुझे चक्कर नहीं है, मुझे कुछ अनईजीनेस नहीं महसूस होता, तो मुझे तो बीपी है ही नहीं, ये सिर्फ मुझे बोल रहे हैं कि मुझे ब्लड प्रेशर है, जबकि it is known, it is common कि 80 एंड 80% इज़ मेजॉरिटी, 10 में से 8 पेशेंट जिनको ब्लड प्रेशर, तो आप समझ सकते हैं कि बिना सिम्टम्स के मेजॉरिटी लोगों में ब्लड प्रेशर है।
ओके। ओके। हम्म हम्म हम्म, बोल रहे हैं।
तो जब तक आप रेगुलरली चेक नहीं कराएंगे तब तक ये ज़रूरी नहीं कि आपको ब्लड प्रेशर हमेशा खुद पता चलेगा कि मुझे बीपी है।
हम्म हम्म हम्म।
Same thing works for diabetes at times, same thing works for cholesterol at times.
राइट।
लोगों को लगता है अरे मेरा cholesterol कैसे ज़्यादा हो सकता है, मैं तो बिल्कुल अच्छी लाइफस्टाइल फॉलो करता हूँ, मुझे तो कोई सिम्टम्स नहीं है।
हम्म।
Cholesterol हाई होने से जनरली सिम्टम्स नहीं आते। डायबिटीज़ में भी बहुत बार जब तक अनकंट्रोल नहीं है हमें सिम्टम्स नहीं। तो बीपी तो उससे भी ज़्यादा खतरनाक है, इसीलिए बीपी को साइलेंट किलर बोलते हैं, क्योंकि 80% लोगों में।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो आपको ब्लड प्रेशर के लिए अवेयर रहना है हमेशा। एक एज 25-30 एज के बाद आपको अपना BP at least once in a year check करवाना है। एंड फिर जहाँ तक रिस्क रिडक्शन की बात हुई तो हर वो चीज़ जो हमने अभी डिस्कस की, physical, dietary and mental, as well as regular screening, regular follow up with your doctor, with your cardiologist, जहाँ आपके बाकी पैरामीटर्स चेक होएं, जहाँ आपके बाकी ब्लड की प्रोफाइल होए, जहाँ हमारी ई सी जी, टू डी को कोई कॉम्प्लिकेशंस तो नहीं डेवलप हो रहे हैं, ये सारी जो स्क्रीनिंग है, स्पेशली जिनकी स्ट्रॉन्ग फैमिली हिस्ट्री है, जिनमें मल्टीपल मेंबर्स हैं जिन्हें बीपी है, तो उनको ये चीज़ों के बारे में पहले से अवेयर रहना है।
ओके, ओके। हम्म, हम्म।
और जो दूसरों के लिए ऑप्शनल है वो सारी चीज़ें उनके लिए मैंडेटरी हो जाती हैं।
मैंडेटरी हो जाती है, राइट।
अपनी फिजिकल एक्टिविटी पे ध्यान देना, अपनी स्लीप को रेगुलेट करना, स्मोक नहीं करना, टोबैको से दूर रहना, ड्रिंक्स को लिमिटेड रखना, डाइट का कंट्रोल करना, वेट का कंट्रोल करना, सेडेंट्री लाइफस्टाइल नहीं रखना, ये सारी चीज़ें for most young individuals.
हम्म, हम्म, हम्म।
And frankly अगर आप इंडियन इंडियन हैं तो वो अपने आप में एक बहुत बड़ा रिस्क फैक्टर है।
हम्म, हम्म।
तो हमारे लिए तो for we are an Indian family and हमारी इंडियन फैमिली में ही बीपी का इंसिडेंस बहुत हाई है।
ओह, ओके। अच्छा, अच्छा।
तो we have all have a strong family history because we are all Indians and we all are at very high risk of developing all these issues.
Okay, okay.
तो I think every young individual irrespective of कि उसको फैमिली में हिस्ट्री है या नहीं, अगर वो इंडियन है तो उसको इन चीज़ों का ध्यान रखना ही चाहिए।
हम्म। ध्यान रखना ही रखना है। Okay, okay. Even for cholesterol, मतलब cholesterol के लिए भी।
Same for cholesterol, same for diabetes, ये सारी चीज़ें इसलिए इतनी बढ़ रही हैं क्योंकि इसका इंसिडेंस इंडियंस में बहुत हाई है। सुपेश।
Okay, okay. और फिर एक दूसरे को मतलब दूसरे के साथ कंपेयर भी नहीं करना है। मैं तो इतना exercise कर रहा हूँ, वो तो नहीं कर रहा है।
नहीं नहीं नहीं, बिकॉज हर के हर किसी जे वो सेम चीज़, सेम लॉजिक smoking में भी यूज़ होती है आ, सुपेश।
हाँ, हाँ, हाँ।
वो सेम लॉजिक कई बार रैश ड्राइविंग या सीट बेल्ट नहीं लगाने में भी यूज़ होती है। आप सीट बेल्ट नहीं लगाते हैं, आपने 25 साल गाड़ी चला ली, आपका एक्सीडेंट नहीं हुआ, इसका ये मतलब नहीं है कि मेरे लिए सीट बेल्ट लगाना ज़रूरी नहीं है।
हम्म। लगाना
वो आप अपनी सेफ्टी के लिए लगा रहे हैं। जो ज़रूरी नहीं कि किसी को 30 साल एक्सीडेंट नहीं हुआ तो वो आपके लिए सीट बेल्ट ज़रूरी।
तो फिर मैं भी ऐसे ही करूँ।
सेम चीज़ smoking के लिए, लोग उनसे कंपेयर करते हैं जिनके शायद बहुत स्ट्रॉन्ग जीन्स हैं जो उनको प्रोटेक्ट करती हैं, तो वो इंसान 80 साल तक स्मोक कर रहा है, उसे कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं हुई, डज नॉट मीन कि आप भी स्मोक कर सकते हो।
प्रोटेक्ट कर रहे।
Same thing works for physical activity.
hmm
बहुत लोग हैं जो बहुत फिजिकली एक्टिव हैं, लेकिन फिर भी अनफॉर्चुनेटली क्योंकि उनकी फैमिली वाइज या जेनेटिकली या एनवायरनमेंट में बाकी इश्यूज़ के कारण वो प्रोन है कि उनका बीपी फिर भी हाई रहे या उनका cholesterol फिर भी हाई रहे।
हम्म हम्म
तो लोगों में ये बहुत बड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग है।
हम्म
heart अटैक होने के बाद भी स्पेशली बीपी और cholesterol तो फिर भी सो कॉल्ड माइनर इश्यूज़ हैं। heart अटैक लोगों को होता है एंड they are surprise कि मुझे कैसे हो सकता है, मैं तो सब चीज़ फॉलो करता हूँ, मैंने तो सारी exercise अच्छे से रखी है।
ओके।
बट ये कोई रूल नहीं है कि क्योंकि आप हर चीज़ फॉलो करते हैं तो आपको ब्लड प्रेशर या heart डिजीज़ या cholesterol हो ही नहीं सकता।
हम्म हम्म
और ये मैसेज को समझना और एक्सेप्ट करना बहुत ज़रूरी है, ये लोग एक्सेप्ट नहीं कर पाते सुपेश। तो ये जानना भी ज़रूरी है कि फिजिकल एक्टिविटी इंपॉर्टेंट है, बट सिर्फ वो करके आप हर चीज़ को ट्रीट कर पाएँ या क्योंकि आप करते हैं तो आपको टेस्ट की या चेकअप की ज़रूरत नहीं है, ये एक बहुत रॉन्ग अंडरस्टैंडिंग है।
ओके ओके। है। हम्म। टेस्ट की ज़रूरत नहीं है, वो भी गलत है। ओह! कई बार ऐसे भी होता है कि पेशेंट को बीपी हाई है पर उनको कोई सिम्टम्स नहीं लग रहे, तो फिर अगर उन्होंने कोई मेडिकेशंस लेने चाहिए या फिर अगर उन्होंने नहीं लिए तो उसके क्या इफ़ेक्ट रहते हैं मतलब?
नहीं बिल्कुल। सो सुपेश, जैसा हमने बोला ये साइलेंट किलर है।
हम्म
80% पेशेंट जिनको ब्लड प्रेशर है, जिसे दवाइयों की ज़रूरत है, उन्हें सिम्टम्स नहीं होंगे। तो ये हमें नहीं समझना चाहिए कि सिम्टम्स हों तो ही हमको बीपी की दवा लेने की ज़रूरत है, सिम्टम्स नहीं है तो भले बीपी 160 है 180 है तो भी उसे कोई ज़रूरत नहीं है। ये बिल्कुल रॉन्ग मैसेज होगा। आ, अगर हमारा ब्लड प्रेशर हाई है मल्टीपल रीडिंग्स पे जैसा हमने डिस्कस किया और लाइफस्टाइल कंट्रोल करने के बावजूद अगर मेरा blood pressure majority of the times 140-90 के ऊपर रह रहा है तो मुझे ब्लड प्रेशर की दवाइयाँ लेनी चाहिए।
हम्म
इसमें कोई कंट्रोवर्सी नहीं है, इसमें आ, कोई बायस नहीं है।
ओके।
और जहाँ तक रहा you know दवाइयों के साइड इफ़ेक्ट की बात, साइड इफ़ेक्ट हर चीज़ का है, लेकिन उसका बेनिफिट हमेशा अपनी बीमारी के लिए साइड इफ़ेक्ट से 50 टू 100 टाइम्स ज़्यादा होता है।
ओ।
तो सिम्टम्स नहीं होने के बावजूद अगर आपको मेजॉरिटी रीडिंग्स हाई आ रही हैं लाइफस्टाइल और डाइट कंट्रोल करने के बावजूद, तो हमें बीपी की दवा ले लेनी चाहिए।
Okay okay. इसका कॉन्सिक्वेंसेस क्या होता है? मतलब High BP हो गया पेशेंट को तो फिर आगे जाके इसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं?
सो कॉन्सिक्वेंसेस, कुछ कॉन्सिक्वेंसेस सडन होते हैं सुपेश, जहाँ हमें इमरजेंसी कोई कॉम्प्लिकेशन हो जाए तो वो स्ट्रोक से शुरू हो सकता है, किसी को ब्लड ब्रेन में क्लॉट हो जाए, ब्रेन में ब्लीडिंग हो जाए, heart attack, heart failure, kidney disease, eyes में ब्लीडिंग, ये सब सडन कॉन्सिक्वेंसेस हैं ब्लड प्रेशर के। और कुछ कॉम्प्लिकेशंस या कॉन्सिक्वेंसेस लॉन्ग टर्म हैं जो धीरे धीरे होते हैं, इसलिए कई सालों तक High BP होने के बावजूद पेशेंट को ये फील नहीं होता कि मुझे उससे कोई तकलीफ़ हो रही है, क्योंकि वो बीपी तकलीफ़ एक दिन में नहीं कर रहा, वो हफ्तों, महीनों, सालों में धीरे धीरे बॉडी को डैमेज करके एक टर्माइट की तरह उस स्ट्रक्चर को वीक करके फिर एक दिन वो स्ट्रक्चर कोलैप्स हो जाता है और लोगों को लगता है अरे ये सडन कैसे हो गया।
ओके। हम्म हम्म।
ये सडन नहीं, ये वो अंदर का दीमक था बीपी वाला जो उस चीज़ को वीक करते जा रहा था और फिर हमें एक दिन पता चलता है कि नहीं। तो इसलिए अक्यूट भी कॉम्प्लिकेशंस हैं, सडन कॉम्प्लिकेशंस भी हैं और लॉन्ग टर्म कॉन्सिक्वेंसेस भी हैं, जो आइज से लेके ब्रेन से लेके heart, kidney and blood vessels, ये मेजर ऑर्गन्स हैं जो ब्लड प्रेशर से अफेक्ट होते हैं। और इसलिए ये बिल्कुल वैसी बीमारी नहीं है जिसे हमें लाइटली लेना चाहिए, सिर्फ इसलिए क्योंकि हमें सिम्टम्स नहीं हैं या सिर्फ इसलिए क्योंकि हम दवाइयों को नहीं लेना चाहते हैं।
हम्म हम्म। ओके ओके मतलब बीपी हाई तो फिर अंदर से आर्टरीज का भी डैमेज तो चालू ही है।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
ओके ओके
और वो हर मिनट हो रहा है, हर दिन हो रहा है, उसके कॉन्सिक्वेंस हमें एक दिन में कई बार नहीं पता चलते हैं, कई सालों के बाद पता चलते हैं, और जब तक हमें पता चलते हैं तब तक ऑलरेडी डैमेज इतना बढ़ चुका होता है कि हम उसे रिवर्स नहीं कर पाते, हम सिर्फ उसको चेस करते रह जाते हैं, हम हमेशा फिर बीमारी के पीछे भागते रह जाते हैं, उसके कभी आगे नहीं आ पाते।
ओके और जैसे कि आपने कहा कि इंडियंस में तो ये हाइपर कोलेस्ट्रोलेमिया ये सब बहुत टेंडेंसी ज़्यादा है पहले से।
नहीं नहीं, बिल्कुल, मैं वही बोल रहा हूँ सुपेश कि अगर आप इंडियन हैं तो आपको कोई फैमिली हिस्ट्री, कोई रिस्क फैक्टर, कोई दूसरे चीज़ की ज़रूरत नहीं है।
ओके। <laughs> ज़रूरत नहीं।
इंडियन होना अपने आप में आज के एज में एक स्ट्रॉन्ग रिस्क फैक्टर है।
ओ
जब वेस्टर्न पॉपुलेशन में जो लोग बाहर वर्क करते हैं, जहाँ बाहर सेटल होते हैं, वहाँ इंडियंस को, इंडियन पॉपुलेशन को एक अलग तरह से देखा जाता है, उनको एक अलग तरह से ट्रीट भी किया जाता है, उनको एक अलग तरह से स्क्रीन भी किया जाता है, क्योंकि उन्हें पता है कि ये इंडियन है, इसका मतलब है कि इनको स्ट्रॉन्ग हिस्ट्री है।
हम्म हम्म okay okay.
तो वो कोई और हिस्ट्री नहीं पूछते, ना स्ट्रेस की, ना डाइट की, ना फैमिली की, कोई नहीं।
Okay okay.
वो अगर आप इंडियन हैं तो आपको अपने आप वो एक high risk पे रख के आपको ट्रीट करते हैं और आपकी चीज़ें डिसाइड करते हैं।
Okay okay. ये आपने बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट बोला, जो भी इंडियंस अपने बाहर देश में एनआरआई है या फिर बाहर के देश में सेटल हुए तो उनको एज ए इंडियन वो रिस्क फैक्टर है, तो उन्होंने not compare them with other populations के साथ कंपेयर नहीं करना है और अपनी precaution से जो भी medication से वो चालू करनी चाहिए आफ्टर कंसल्टिंग डॉक्टर.
बिल्कुल, बिल्कुल,
Okay okay. और कभी कभी ऐसे होता है कि पेशेंट को याद नहीं रहता कि उसने बीपी की मेडिसिन ली है कि नहीं उस दिन की, तो उस दिन में क्या उसने फिर से लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए?
राइट। सो जनरली हम रेकमेंड करते हैं कि विद इन ट्वेल्व आवर्स आप अपना डोज मत रिपीट करिए। बट हाँ, आप जैसे हम अगर एक ही बार मैं दवा लेता हूँ और अगर मैंने मॉर्निंग की डोज मिस कर दी, तो अगर मुझे दोपहर या शाम तक याद आ जाए तो मैं ले सकता हूँ।
ओके।
लेकिन अगली डोज अगर मेरी बारह घंटे के अंदर ही आने वाली है, जैसे अगर मैं सुबह नौ बजे लेता हूँ और मुझे रात में ग्यारह या बारह बजे याद आया कि मेरी सुबह की डोज मिस हो गई है, तो इट इज़ बेस्ट कि हम सीधे अगले दिन मॉर्निंग का डोज ले लें।
ओके। हम्म हम्म
लेकिन नौ का डोज अगर आपको तीन बजे भी याद आता है और आप तब ले लेते हैं तो उसमें कोई हार्म नहीं है।
ओके।
विद इन ट्वेल्व आवर्स अगर आपका नेक्स्ट डोज आ रहा है तो फिर आप डबल डोज हो जाएगा तो उसको फिर मत लीजिए और अगले दिन के डोज को एक्ट करने दीजिए।
हम्म हम्म। Okay okay.
बहुत रेयरली कुछ दवाइयाँ ऐसी होती हैं जिनका एक डोज मिस होने से भी बीपी बहुत शूट अप हो जाता है, वहाँ डॉक्टर पर्टिकुलरली वो चीज़ इन्फॉर्म करते हैं, तो उनको ध्यान में रखना चाहिए।
हम्म हम्म हम्म। इन्फॉर्म कर तो।
बट 99.9% अगर किसी का लंबे समय तक बीपी कंट्रोल में है तो एक डोज मिस होने से कोई इमरजेंसी या कोई कॉम्प्लिकेशन जनरली नहीं होती, इसलिए उसमें पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म हम्म। ओके।
याद आ जाए तो ले लीजिए, नहीं याद आ रहा है बारह घंटे ही बचे हैं तो जब दूसरे दिन का डोज आए तब ले लीजिए।
और कई बार ऐसे होता है कि पेशेंट को लगता है कि अभी उन्होंने जैसे कि अभी बीपी मेरा कंट्रोल में आ चुका है, रीडिंग ले रहा हूँ मैं घर पे, मेडिसिन चालू है और बीपी ले रहा हूँ पर अभी नॉर्मल आ गया, तो मैं खुद से दवाई बंद कर देता हूँ। तो अगर उन्होंने खुद से ऐसी दवाई बंद कर दी तो उसके क्या रिस्क हो सकते हैं?
सो रिस्क जैसा हमने डिस्कस किया सुपेश, रिस्क शॉर्ट टर्म से लेके लॉन्ग टर्म हो सकते हैं। शॉर्ट टर्म में ये हो सकता है कि उनको तुरंत हम एक medical एंटिटी है जिसे हम बोलते हैं रिबाउंड hypertension, कि हमारा बीपी कंट्रोल में था, सडनली सारी दवाइयाँ विड्रॉ हो गई क्योंकि सामने वाले को लगा कि अब वो नॉर्मल हो चुका है, और अचानक बीपी, क्योंकि आपकी बॉडी अब नॉर्मल बीपी को यूज़, सो बॉडी का अपना एक रिदम होता है, बॉडी एक एक सेटिंग पे सेट होती है।
ओके। नॉर्मल। हम्म।
आप पिछले कुछ दिनों तक वो 170 पे सेट थी, हमने उसे कंट्रोल करके 120 पे लाया, आज बॉडी का पूरा सिस्टम 120 पे सेट हुआ है।
हम्म हम्म वन ट्वेंटी लैब।
जब आप सडनली दवाइयों को विड्रॉ करते हैं और अचानक बीपी वापस अगर 160 170 शूट होता है तो इसके अपने एक सडन कॉन्सिक्वेंसेस भी हो सकते हैं जिसे हम रिबाउंड hypertension बोलते हैं।
हम्म हम्म
तो ये बहुत खतरनाक हो सकता है, जो ज़रूरी नहीं हर किसी में हो, बट कुछ लोगों के लिए ये लाइफ थ्रेटनिंग भी होता है।
ओके। ओ।
और नहीं जो लॉन्ग टर्म कॉन्सिक्वेंसेज हैं वो हैं ही, जिनका अगर रिबाउंड hypertension ना भी हो लेकिन उसके बाद उन्होंने फिर रेगुलरली चेक नहीं कराया और फिर बीपी हमेशा लंबे समय तक हाई रहता गया, तो जैसा हमने डिस्कस किया है ओवर अ लॉन्ग टर्म वो डेफिनेटली बॉडी को हार्म करेगा और वो सारे कॉम्प्लिकेशंस कॉज कर सकता है जो अभी तक हमने डिस्कस किए।
हम्म हम्म हम्म। ओके ओके। मतलब ब्लड वेसल्स में भी अचानक से प्रेशर बढ़ गया तो उसके जो कॉन्सिक्वेंस rebound hypertension.
उसे ही हम रिबाउंड hypertension बोलते हैं। तो ये heart फेलियर से लेके स्ट्रोक से लेके किडनी फेलियर से लेके कई सारी वैसी चीज़ें कर सकता है जो आ, आ, जान को भी खतरा दे सकती हैं।
Okay. Okay okay. और एक टर्म के बारे में सुना है कि accelerated hypertension, तो ये क्या होता है, क्यों होता है और इसके क्या सिम्टम्स रहते हैं?
सो accelerated hypertension जनरली वो hypertension है जो लोग कॉमनली समझते हैं कि ये बीपी के सिम्टम्स हैं। तो जैसे आ, बहुत ज़्यादा सरदर्द होना, बहुत ज़्यादा चक्कर आना, इम्बैलेंस होना, अनईजी लगना, जो जनरली हम सोचते हैं कि हर बीपी पेशेंट यही सोचता है कि ये है तो ही मुझे ब्लड प्रेशर है, लेकिन एक्चुअली वो hypertension के नहीं, वो accelerated hypertension के सिम्टम्स होते हैं, जहाँ बॉडी इन चीज़ों बहुत high BP को रिएक्ट करने लगती है, रेजिस्ट करती है कि नहीं ये अब मैं हम नहीं एडजस्ट कर पा रहे हैं, एंड दैट इज़ when ये सिम्टम्स आते हैं।
हम्म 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 हम्म। ओ। नहीं कर हम्म
उसके कॉजेज़ कई सारे हैं, बट जनरली ये पेशेंट्स हैं जिन्हें हमें इमीडिएट हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत पड़ती है, सारी चीज़ों को मॉनिटर्ड वे में ट्रीट करने की ज़रूरत पड़ती है, और यही पेशेंट्स हैं जिनमें कई बार हमें सेकेंडरी hypertension या कॉम्प्लिकेटेड hypertension के भी रिपोर्ट्स और Treatment जो है वो फॉलो करनी पड़ती है।
हम्म हम्म Okay, okay. तो इसमें मतलब कभी अ, नाक में से खून आ जाता है वो सब?
बिल्कुल। सो, नाक में से खून आना, ऑक्यूलर ब्लीड होना, आँख में ब्लीडिंग हो जाना, स्ट्रोक हो जाना, heart फेलियर होना, किडनी फेलियर होना, या फिर वो सब ना भी हो तो भी एक बहुत सीवियर पीछे के साइड में या पूरे सर में दर्द होना, एक अलग तरह का चक्कर महसूस होना, चलने पे इम्बैलेंस महसूस होना, बहुत बेचैनी महसूस होना, तो ये जो सारे सिम्टम्स हैं ये accelerated hypertension के सिम्टम्स हैं।
ओके, ओके। हम्म, हम्म। ओह! Okay, okay. तो इसको मतलब तुरंत मतलब हॉस्पिटल सेटिंग में ही ट्रीट होना चाहिए।
यस, तो ये वो वो ये वो hypertension है जहाँ मैं पेशेंट को ये नहीं बोल सकता कि आप कल आओ बीपी घर पे चेक करो, परसों आओ मैं हॉस्पिटल में चेक करता हूँ।
हम्म, हम्म, ओके, ओके।
ये वो पेशेंट्स हैं जिनको या तो इमीडिएट दवा शुरू करने की ज़रूरत है, जहाँ मुझे अगर फिर भी लगता है कि नहीं इतनी कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है जो हॉस्पिटल में जाके ट्रीट हो, और या तो majority of the times accelerated hypertension को हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत लगती है और फिर हम सारे टेस्ट और दवाइयाँ शुरू करके पेशेंट को स्टेबल करके फिर हम डिस्चार्ज कर पाते हैं।
लगती है। Okay, okay. मतलब उसे तुरंत अभी डायग्नोस होना चाहिए और उसको कंट्रोल होना चाहिए तभी।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
Okay, okay. और एक सवाल मुझे पूछना था आपसे, जैसे लिपिड प्रोफाइल हम सुनते हैं कि उसमें बहुत सारे टेस्ट रहते हैं, जैसे cholesterol, उसमें भी फिर good cholesterol, bad cholesterol, LDL, तो इनका क्या रोल्स होता है बॉडी में?
right, राइट। सो cholesterol तो सबसे मिसअंडरस्टूड और सबसे बदनाम और आ, आ, सबसे बैड नेम वाली एंटिटी है in I think entire heart disease spectrum cholesterol और cholesterol की दवाइयाँ।
हाँ, हाँ।
बट फिर भी in general I think HDL is commonly the good cholesterol and non HDL, मतलब एचडीएल छोड़ के जो भी लिपिड प्रोफाइल का कंपोनेंट है, एलडीएल हो या वीएलडीएल हो या ट्राइग्लिसराइड्स हो, या उसकी एक अलग से मेजरमेंट आती है, कई सारे अच्छे लैब से आप रिपोर्ट कराएँ तो नॉन एचडीएल cholesterol की एक रीडिंग आती है।
okay. ओके, ओके। हम्म, हम्म।
सो एवरीथिंग जो एचडीएल नहीं है वो सो कॉल्ड बैड cholesterol है।
हम्म, हम्म। Okay, okay. मतलब बाकी एचडीएल छोड़ के बाकी सब बैड है, ट्राइग्लिसराइड हो या दूसरा।
सो लाइक द वर्ड से बाकी एवरीथिंग इज बैड. सो पहले ये, हाँ, पहले लोग मानते थे ट्राइग्लिसराइड्स हाई रहे तो भी कोई इफेक्ट heart पे नहीं पड़ता या वेसल्स पे नहीं पड़ता, लेकिन नहीं, उसे specially in Indian context again, तो वेस्टर्न कंटेक्स्ट में शायद उनका रेलेवेंस ज़्यादा नहीं था, और क्योंकि most of the text books, literature, research western होती हैं, तो कई बार ये एक मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है कि नहीं ट्राइग्लिसराइड इंपॉर्टेंट नहीं है या वीएलडीएल इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ एलडीएल इंपॉर्टेंट है।
हम्म, हम्म, ओके, इंडियन कंट्री। हम्म, हम्म, हम्म। हाँ। ओके।
बट फिर हमने रियलाइज़ किया एज इंडियंस कि नहीं, हमारे पेशेंट्स तो मेजॉरिटी जिनको heart अटैक हो रहा है उनका एलडीएल उतना हाई नहीं है जितना हम वेस्टर्न वर्ल्ड में देखते हैं या सुनते हैं। एंड फिर इंडियन साइंटिस्ट ने, इंडियन डॉक्टर्स ने, वहाँ के आ, लोगों ने इंडियन पेशेंट्स पे अपनी रिसर्च की, एंड then they realise that नहीं, specially for Indians everything which is non HDL is important and all those parts should be counted as bad cholesterol.
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, Okay.
राइट, क्योंकि मतलब जैसे कि अमेरिकन सोसाइटी हो गई, यूरोपियन सोसाइटी, तो फिर वो उनके पॉपुलेशंस को ज़्यादा स्टडी कर
बिल्कुल बिल्कुल। उनके पॉपुलेशन में वो ज़्यादा स्टडी करते थे, इसीलिए इनिशियली उन्होंने सिर्फ एलडीएल को इम्पोर्टेंट माना कि यही बैड cholesterol है, इसी पे ध्यान देना ज़रूरी है, इसी को कंट्रोल करना ज़रूरी है।
और आप ओके, ओके।
सारी दवाइयाँ, सारे रिसर्च उसी के ऊपर फोकस्ड रहे। बट फिर इंडियन सबसेट में हमने बहुत बार रियलाइज़ किया कि हमारे तो 50 परसेंट से ज़्यादा पेशेंट्स ऐसे आते हैं heart अटैक के, जिनका एलडीएल उतना हाई नहीं होता जितना उनके स्टडीज़ में बताया गया है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। Okay, okay.
And then we realise कि एक इंडियन मेटाबॉलिक सिंड्रोम एक अलग तरह की इशू है, जो इंडियन Indian लोगों को हर एक जैसे वेट से लेके, जैसे उनकी ओवरवेट की डेफिनेशन, हमारी ओवरवेट की डेफिनेशन अलग होनी चाहिए, उनके cholesterol का।
Oh, Indian metabolic syndrome. Okay.
सो इसलिए हमने रियलाइज़ किया कि नहीं, हम as a family as a subset अलग हैं, and then we started treating our patients differently.
Hmm, hmm, hmm. Okay, okay. Indian metabolic syndrome.
बिल्कुल।
Okay, मतलब इंडियन है तो स्पेशल कंसिडर करो।
नहीं नहीं, बिल्कुल। जैसे हमारे में एक बहुत कॉमन चीज़ होती है normal weight obesity. Just for example Supesh, हम मेजॉरिटी इंडियंस हम ओवरवेट नहीं होते। अगर आप सिर्फ बॉडी मास इंडेक्स कैलकुलेट करेंगे तो शायद वो नॉर्मल आएगी, लेकिन आप जब एब्डोमिनल सरकमफ्रेंस देखते हैं, जो वेट वेस्ट सरकमफ्रेंस देखते हैं, तो हमारे में वो हाई होता है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
बॉडी का वेट नॉर्मल रहेगा लेकिन वेस्ट की साइज़ ज़्यादा रहेगी।
ओके।
तो इसे हम टिपिकली नॉर्मल वेट ओबेसिटी बोलते हैं कि वेट नॉर्मल है, हिप वेस्ट रेशियो जो है वो हमारा डिरेंज होता है कॉमनली, इसलिए हमें एडिपोज टिश्यू विसरल ऑर्गन्स में डिपॉजिट होती है, मतलब लिवर में, heart में, इंटेस्टाइन्स में, यहाँ पे फैट फैट का डिपॉजिट।
हम्म, हम्म, हम्म। जो हिप वेस्ट रेशियो जो वो ओके, मतलब ये बाहर से दिखती भी नहीं विसरल फैट है
ऐसे ऊपर से आदमी इतना मोटा नहीं दिखता, लेकिन अंदर से वो मोटापा जो है या स्पेशली वेस्ट के अराउंड का जो ओबेसिटी है, ये ज़्यादा health के लिए हार्मफुल है।
मोटा बाहर। ओके, ओके। ओ, ये तो नए फैक्टर है।
सो ये सारी फाइन ट्यूनिंग है जो हमने रियलाइज़ की over the last ten twenty years, जब इंडियंस में इंसिडेंस heart डिजीज़ की, बीपी की, cholesterol की इतनी बढ़ गई, एंड हम वेस्टर्न वर्ल्ड को भी जब पीछे छोड़ गए अपने इंसिडेंस में और अपने एज के प्रेजेंटेशन में, तो हमने ये चीज़ों को मोर डिटेल में देखा एंड फिर ये हमने फ़र्क पाया कि नहीं, ये चीज़ें हमारे पॉपुलेशन के लिए रेलेवेंट है।
हम्म। ओके, ओके। तो ये भी मतलब चेक करने चाहिए जैसे एज बढ़ता है विसरल फैट वगैरह, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये पता ही नहीं होता है या फिर
बिल्कुल, सो नहीं नहीं बिल्कुल। सो आपका waist size is the most important factor in your health.
Oh.
So obviously yes, mental चीज़ें हैं और बाकी ब्लड की पैरामीटर्स भी ज़रूरी हैं, लेकिन uh, uh, सिर्फ वेट को देख के किसी को ये नहीं समझना चाहिए कि नहीं हमारा वेट ठीक है इसका मतलब है कि हम हेल्दी हैं।
हम्म, हम्म। ओ, ओके, ओके। अभी क्या आप रिसेंट ट्रेंड्स क्या देख रहे हैं? जैसे कुछ heart अटैक्स हम सुनते हैं यंग पेशेंट में आया, तो ऐसे और कुछ रिसेंट ट्रेंड्स जो
नहीं नहीं बिल्कुल, Supesh, specially last three to five years, whether it was COVID, whether it was the COVID vaccine, whether it was all the stress related to COVID, whether it was uh, ये जो वर्क फ्रॉम होम का ट्रेंड शुरू हो गया, इन सारे फैक्टर्स ने स्पेशली 40 टू 60 वाली जो एज ग्रुप ऑफ पेशेंट्स हैं उसमें लास्ट um, दस सालों में हमने उतने हार्ट अटैक्स नहीं देखे होंगे जितना हमने लास्ट तीन से पाँच साल में देखे हैं।
oh. हम्म, हम्म,
तो डेफिनेटली समथिंग हैज़ चेंज्ड।
ओ।
या तो वो हमारा सोशल मीडिया है, या तो हमारा स्क्रीन टाइम है, या तो हमारा एनवायरमेंटल पॉल्यूशन है, या तो हमारा फूड रिलेटेड पॉल्यूशन है, या तो वो आ, हमारी एपिडेमिक है। कोई ना कोई चीज़ ज़रूर हम में बदली है जिसने इस इंसिडेंस को बहुत इंक्रीज़ कर दिया है।
हम्म, हम्म, हम्म।
और इसीलिए अब हमारे पास वो ऑप्शन नहीं है कि हम कैजुअल हो पाएँ अपने हेल्थ को लेके। हर किसी के लिए ज़रूरी है कि आप अपने आप को स्क्रीन कराएँ, अपने नंबर्स को जानें, और ये बिलीफ में मत रहिए कि हम हमको तो चेकअप 45 के बाद ही करना ज़रूरी है, या 55 के बाद ही करना ज़रूरी है, या 60 के बाद ही करना ज़रूरी है।
ओके, ओके। हम्म, हम्म।
इनफैक्ट अगर मैं आपको अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बोलूँ तो अगर मैं 10 पेशेंट्स ट्रीट कर रहा हूँ हार्ट अटैक के या हार्ट डिजीज़ के, तो शायद उसमें से सात पेशेंट्स लेस देन 65 ईयर्स के हैं and only three patients are more than 65।
ओके। हम्म, हम्म। ओ।
तो मेरे लिए तो अगर 65 के ऊपर कोई है तो उसे मैं जनरली सेफ समझता हूँ, एंड 65 के नीचे वाले, so that has definitely changed.
हम्म, हम्म।
इसीलिए यंगर पॉपुलेशन में ये ज़रूरी है कि हम अपने आप के लिए भी उतना ही ध्यान दें और अपने हेल्थ के लिए भी उतना ही ध्यान दें जितना हम पहले समझते थे कि एक एज के बाद ध्यान देना चाहिए।
ओके, क्योंकि अक्सर ऐसे हो जाता है कि यंग पेशेंट सोचते हैं कि ये ब्लड टेस्ट क्यों करिए, तो अ, खर्चा है हमारे लिए।
बिल्कुल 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 वो तो आ, सी हमारे देश में हेल्थ का खर्चा सबसे यूजलेस और बर्डन वाला खर्चा माना जाता है Supesh, which is very unfortunate but it is true.
<laughs> क्यों क्यों करना है? हम्म, हम्म।
हमें शादी में खर्चा करना, मोबाइल में खर्चा करना, गाड़ी में खर्चा करना, घर में खर्चा करना, जूते कपड़ों में खर्चा करना, आ, बाहर बाहर खाने में खर्चा करना, घूमने, ये कोई खर्चा हमें शो ऑफ नहीं भी लगे, लेकिन हमें लगता है कि हम अपने फैमिली अपने खुशी के लिए कर रहे हैं।
<laughs> वो सब चलता है। वो शो ऑफ तो होता ही।
लेकिन हेल्थ रिलेटेड कोई टेस्ट करना या डॉक्टर की फ़ीस पे करना या हॉस्पिटल की फ़ीस करना, ये हर किसी के लिए एक बर्डन या एक यूजलेस एक्सपेंस हम हर कोई फील करते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म।
ऐसा नहीं, इवन एज मेडिकोज आज मुझे भी दवा जाके खरीदनी पड़ी तो मुझे लगता है कि अरे यार ये कहाँ से एक अननेसेसरी खर्च आ गया।
राइट, राइट। हम्म। खर्चा आ गया।
तो इट इज़ फॉर एवरीवन। ये अनफॉर्चुनेट है कि हमारे सोसाइटी का एक इनहेरेंट बिलीफ है, लेकिन उसे चेंज करना, हम हर तरह का इंश्योरेंस करते हैं, हम हेल्थ इंश्योरेंस को ही इग्नोर करते हैं और फिर हम सोसाइटी को ब्लेम करते हैं कि नहीं मैं हर चीज़ का एक्सपेंडिचर बढ़ रहा है तो ऑब्वियसली medical एक्सपेंडिचर भी बढ़ रहा है, तो हम प्रिपेयर्ड रहेंगे तो उस चीज़ को डील कर पाएंगे।
हम्म, हम्म। राइट। medical एक्सपेंडिचर। हम्म, हम्म।
बट हम हर चीज़ के लिए प्रिपरेशन रखते हैं, हम घर खरीदने का, हम गाड़ी खरीदने का, हम शादी करने का, हर चीज़ की एक फाइनेंशियल तैयारी रखते हैं, हम हेल्थ की तैयारी नहीं रखते हैं।
ओके।
तो वो चेंज होना चाहिए and health screening is as important.
हम्म, हम्म।
वो एक एसेंशियल एक्सपेंस है जो हम हर किसी को करना चाहिए और वो हम अपने लिए कर रहे हैं ये समझ के करना चाहिए सुपेश, नॉट because फ्यूचर के लिए, हमारे अपने फैमिली के लिए, आपकी फैमिली के लिए।
हम्म, हमारे अपने फ्यूचर के लिए कर
मैं हम मेरे पेशेंट्स को भी यही समझाता हूँ कि आपसे ज़रूरी उनके लिए और कुछ नहीं है।
उनके लिए राइट राइट।
आपकी health से ज़रूरी आप अपने फैमिली को कुछ नहीं दे सकते हो।
हम्म हम्म
तो उस चीज़ पे ध्यान देना उतना ही ज़रूरी है जितना अपने काम और अपने बाकी एसेट्स पे ध्यान देना है। आपकी health आपकी सबसे बड़ी एसेट है।
हम्म राइट राइट। नहीं, इस Podcast के माध्यम से आपने बहुत सारे ऐसे जो कंसेप्ट थे या फिर जो माइंडसेट एक ये रहता था, रिजिडिटी होती थी कि अभी क्यों करना है, बाद में करेंगे ये सब डिश, वो आपने अच्छी तरह से बहुत क्लियर कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन मैं पूछना चाहता हूँ कि एक सॉल्ट के बारे में, सॉल्ट का जो एक कॉमन एक रिस्क फैक्टर जैसे बोलते हैं, तो फिर अ, कोई कोई पेशेंट्स या फिर कोई कोई पॉपुलेशन में से आदत रहती है कि वो जब खाना खाते हैं तो उसके साथ सॉल्ट भी उन पर रहता है, तो कितना घातक होता है या कितना ज़्यादा डेंजर रहता है ये सब ऊपर से सॉल्ट डालना?
नहीं, बिल्कुल सॉल्ट स्पेशली एक्सेस क्वांटिटी में जो आप डिस्क्राइब कर रहे हैं, जहाँ हम एक्स्ट्रा सॉल्ट डालते हैं, वो बहुत हार्मफुल है। अम, बिल्कुल बिल्कुल।
जैसे होटल्स में भी रहते हैं वो टेबल सॉल्ट रहते तो उसमें।
तो और कुछ पेशेंट्स हैं जिन्हें हमेशा थोड़ा एक्स्ट्रा सॉल्ट के साथ ही खाना पसंद है, उनके घर में हमेशा मसालेदार चीज़ें ही ज़्यादा बनती हैं और लॉन्ग टर्म पे उनकी पूरी फैमिली को वो चीज़ ज़रूर अफेक्ट करती है।
हम्म हम्म हम्म
सो टाइप ऑफ सॉल्ट शायद इतना मैटर नहीं करता।
हम्म
सो बहुत सारे लोग सोचते हैं रॉक सॉल्ट या प्योरीफाइड सॉल्ट या ये common salt, low sodium salt again वो कितना साइंस है, कितना पब्लिसिटी है, ये अभी तक क्लियर नहीं है।
लो sodium salt एक। ओह अच्छा अच्छा।
बट सॉल्ट का quantity is more important than which salt you are using.
quality.
So ये बिलीफ में नहीं रहें कि क्योंकि हम लो सोडियम यूज़ कर रहे हैं या क्योंकि हम रॉक सॉल्ट यूज़ कर रहे हैं तो हम कितना भी डाल सकते हैं।
Hmm hmm ओह ओके।
एंड एक ये तो ऑब्वियस सॉल्ट हो गया, और एक पैकेज्ड फूड में हिडन सॉल्ट होता है जो कई बार हमें पता नहीं रहता।
हम्म हम्म package foods.
सो, भले वो पापड़ हो या अचार हो या बिस्किट्स हों या बेकरी प्रोडक्ट्स हों या हमारे घर में जो भी पैकेज्ड या बाहर से हम ऑर्डर करके कैंड फूड या प्रिजर्वेटिव्स, हर प्रिजर्वेटिव्स में एक सोडियम का कंटेंट ज़्यादा होता है। एंड बहुत बार पेशेंट्स उस तरह भी एक्स्ट्रा सॉल्ट लेते हैं जो उन्हें पता नहीं होता कि हम इतना सॉल्ट खा रहे हैं।
Okay.
तो ये दोनों चीज़ों का हार्म उतना ही है और उन दोनों चीज़ों पे कंट्रोल रखना उतना ही ज़रूरी है।
Okay okay. ओके, मतलब पैकेज फूड का भी एक बहुत बड़ा
बिल्कुल, और वो अपने आप में एक hidden source of extra salt है।
ओ मतलब पेशेंट ने पूरा नमक कम कर दिया सब कर, पर पैकेज फूड खा रहे हैं तो उसका
तो वो रोज़, क्योंकि हर चीज़ सोडा से ही आ, आ, बन रही है, हर चीज़ में कहीं ना कहीं सोडियम ऐड हो रहा है। So it is very important कि उस पर भी हम उतना ही कंट्रोल करें जितना हम अपने सॉल्ट के इंटेक को कर रहे हैं।
ओके ओके। और एक सवाल मुझे पूछना था कि जैसे अपने अभी नमक के बारे में डिस्कस किया, तो शुगर का भी हमने अभी रिसेंट ईयर्स में सुना है कि शुगर भी बहुत हार्म करता है, तो इसके क्या इफेक्ट्स होते हैं बॉडी में?
नहीं, बिल्कुल। सो सुपेश, शुगर की भी unfortunately as society has evolved, specially artificial sugar की हमें एक आदत पड़ गई है और उसकी अपनी एक डिपेंडेंस हो गई है जो किसी भी एडिक्शन की तरह ही है।
ओके।
हम शुगर की क्रेविंग होती है, अगर आप शुगर नहीं लें तो आप क्रेव करते हैं और वो लंबे समय तक अपनी बॉडी में एक अननेसेसरी कैलोरी की तरह जाता है और उसके अपने एक साइड इफ़ेक्ट्स भी हैं जो ये सारे, सो बहुत बार ब्लड प्रेशर सॉल्ट से ज़्यादा शुगर कंट्रोल करके भी ठीक होता है।
हम्म, हम्म, हम्म। राइट। हम्म, हम्म।
सो ये भी एक कॉमन चीज़ है जो लोगों को पता नहीं है, दे रियलाइज़ कि नहीं सिर्फ salt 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 नहीं, बहुत बार शुगर इंटेक भी एक एक्सेस कैलोरी, एक एक्सेस बॉडी में इफेक्ट प्रोड्यूस करता है।
ओ। okay, okay. इन्फ्लेमेशन उसका। ओ।
इन्फ्लेमेशन से लेके आ, आ, आपकी सिंपैथेटिक ड्राइव को बढ़ाता है जो अपने आप में ब्लड प्रेशर कॉज कर सकता है। सो nervous system, आपकी जो पूरी न्यूरो एंडोक्राइन सिस्टम है, ये शुगर सॉल्ट दोनों से अफेक्ट होती है।
मतलब ये nervous system sympathetic. हम्म, हम्म, हम्म।
तो शुगर को ऐसा नहीं कि बंद कर देना वो ज़रूरी नहीं है, लेकिन एटलीस्ट उसका कंट्रोल करना, उसको एक्सेस में हमेशा नहीं लेना, ये उतना ही ज़रूरी है जितना हम सॉल्ट इंटेक के बारे में बात करते हैं।
ओ।
और वो सिर्फ डायबिटिक्स के लिए ही ज़रूरी नहीं है, वो हर उस पर्सन के लिए ज़रूरी है जिसके कोई भी heart disease related risk factor है, भले वो ब्लड प्रेशर हो या cholesterol हो या डायबिटीज़ हो।
ओके। और ये भी मतलब इंडियंस में तो बहुत कॉमन है कि खाना खाने के बाद स्वीट होना चाहिए, कुछ ना कुछ तो रहते, शीरा हो गया, हलवा हो गया, <laughs> तो अपने स्वीट टूथ एक।
नहीं नहीं बिल्कुल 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 नहीं नहीं बिल्कुल। सो एक टाइम था जब हम उतनी एक्टिविटी भी करते थे और ये सब नेचुरली सोर्स्ड शुगर से बनते थे।
हाँ, हाँ।
So majority of the time इनमें जैगरी होती थी, इनमें शुगर केन जूस से चीज़ें बनती थी, ये आर्टिफिशियल स्वीट्स नहीं थे।
hmm, hmm.
but उनको हमने फिर अब आज एक रूटीन बना दिया और वो डेजर्ट से लेके केक से लेके पेस्ट्रीज से लेके और एक सीजनल स्वीट्स बनती थी जो हर सीज़न के अनुसार बदलती थी, हर मौसम हर त्यौहार के अनुसार बदलती थी।
Okay, okay. हम्म, हम्म, हम्म। सीजन पे मिलते
आज वो कोई कॉन्सेप्ट नहीं रहा है और इसीलिए वो हमें हार्म कर रही हैं, rather than in those times it used to be maybe a healthy practice, but आज वो हमें हार्म कर रही हैं क्योंकि हमारी लाइफस्टाइल और हमारी फूड प्रिपरेशन उसी तरह की नहीं है जैसे पहले थी।
healthy practice. Okay. Okay, okay. अच्छा, ये <laughs> मतलब ऐसी नई नई चीज़ें पता चल रही है। सो बहुत ही केयरफुल रहना चाहिए as a Indian, you have to be extra care.
बिल्कुल।
वैसे माइंड में ही बना ले, माइंड सेट एक बना लेना चाहिए ऐसे करने
बिल्कुल, बिल्कुल। और अगर आप नहीं ध्यान रखते हैं तो आपको आ, हर टाइम वो चांस है कि नहीं आपको कोई ना कोई इशू से डील करना पड़ेगा और फिर आप उसे फिर सिस्टम पे ब्लेम करें, आप हॉस्पिटल पे ब्लेम करें, आप डॉक्टर पे ब्लेम करें, उससे कोई पर्पज़, आप जब सफ़र करते हैं तो सिर्फ आप और आपकी फैमिली सफ़र करती है अकेले।
पर्पस। हम्म, राइट। हम्म, हम्म, हम्म।
मतलब बराबर मतलब एंजॉय जब करते सेलिब्रेशंस तो सबके साथ होता है पर सफ़र तो फैमिली फैमिली फैमिली
सफ़र तो आप अकेले ही करते हैं और आपकी सिर्फ इमीडिएट फैमिली आपके, ये तो मैं रोज़ देखता हूँ हॉस्पिटल में। तो शादी में और बर्थडेज में बहुत क्राउड आती है, लेकिन जब किसी को देखभाल करनी होती है तो सिर्फ वही दो चार लोग, बाकी लोग सिर्फ एक फॉर्मेलिटी के नाम पे एट द मोस्ट एक बार ना कोई फाइनेंशियल हेल्प में सोसाइटी आती है, ना कोई फिजिकल हेल्प में सोसाइटी आती है।
ओह! राइट। ओके। ये जो वुमेन में होता है hypertension औरतों में आफ्टर मेनोपॉज़ तो उसके भी अभी मतलब कुछ ज़्यादा इंसिडेंट्स बढ़ गए या फिर
हाँ बिल्कुल। सो सुपेश, जैसे सोसाइटी चेंज हुई है, आई थिंक जितनी मेन विमेन इक्वालिटी हर चीज़ों में हुई है, अनफॉर्चुनेटली वो risk factors को और बीमारियों में लेके भी कई तरह से इक्वालिटी हो गई है। आज जितना स्ट्रेस आदमी को है उतना ही स्ट्रेस विमेन को भी है।
हम्म हम्म वुमेन को भी
उनको कई बार ज़्यादा स्ट्रेस है क्योंकि उनको फैमिली और प्रोफेशनल दोनों रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैंडल करनी रहती हैं।
हम्म हम्म हम्म
जिस तरह हम smoking का इंसिडेंस आज विमेन में भी ऐसा नहीं है कि वो अनकॉमन है या नहीं है, एक्टिव नहीं तो पैसिव smoking है अपने वर्क प्लेस पे।
कॉमन हम्म हम्म
सिमिलरली मेनोपॉज की एज भी धीरे धीरे कम होती जा रही है। सो, आज कई सारी फीमेल्स हैं जो 40 में, 42 में, 38 में भी जिनको मेनोपॉज हो जाता है और uh, उनको वो हार्मोनल प्रोटेक्शन लूज़ हो जाता है।
हम्म
तो sedentary lifestyle, unhealthy food habits, lack of sleep, ये सारी चीज़ें मेन और विमेन दोनों को फेस करनी पड़ रही है। तो इसलिए ऐसा नहीं है विमेन को भी ये बिलीफ में नहीं रहना चाहिए कि नहीं हमको तो पचास साठ साल तक कोई ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है या हमारे लिए डाइट या फिज़िकल एक्टिविटी पे फोकस करना ज़रूरी नहीं है या हम 55 के हो जाएंगे फिर ही हम अपनी हेल्थ पे ध्यान देंगे।
पचास हम्म हम्म हम्म
तो उनका भी हेल्थ पे ध्यान देना उसी तरह अर्ली एज से शुरू होना चाहिए जिस तरह मेन का है।
ओके ओके
एंड डेफिनेटली मीनोपॉज के बाद जैसा आपने बोला कुछ हार्मोन्स हैं जो विमेन में ड्रॉप हो जाते हैं और इसलिए उनका जो एक कार्डियक प्रोटेक्शन होता है, एक मेटाबॉलिक प्रोटेक्शन होता है, वो लूज़ हो जाता है और तभी उनमें BP, diabetes, cholesterol, heart disease की इंसिडेंस बढ़ती है।
हम्म डायबिटीज़ हाँ बढ़ जाता
बट ध्यान तब से नहीं, ध्यान शुरू से ही देना ज़रूरी है जिससे कि तब उनको वो डिफ़िकल्टीज ना फेस करनी पड़े।
ना फिर ओके ओके जितना कि अभी मैंने सुना इतने सारे प्रिकॉशंस लेने इतना केयरफुल रहना है तो मतलब डरने की ज़रूरत नहीं है but you have to take precaution ताकि वो एक्स्ट्रा मतलब बर्डन ना समझे उसे।
हाँ बिल्कुल, बिल्कुल, ये बर्डन है ही नहीं सुपेश, आप इसे बर्डन समझते हैं क्योंकि ये आपकी रूटीन का पार्ट नहीं है।
हम्म
ये अगर आपकी रूटीन, ये तो बिल्कुल, ये अगर आपकी रूटीन का ही पार्ट होता है, ये आपके लिए अगर आज हम ब्रश, टूथब्रश खरीदने को या पेस्ट खरीदने को या शैम्पू खरीदने को हम बर्डन नहीं समझते हैं क्योंकि हमें लगता है कि ये हमारे बॉडी के लिए ज़रूरी है, ये हमारे रूटीन का पार्ट हो गया है।
राइट ये हमारे लिए तो कॉस्ट है एक्सपेंडिचर में आ गए। राइट
बट हेल्थ अनफॉर्चुनेटली अभी भी हेल्थ या हेल्थ रिलेटेड एक्सपेंस एक बर्डन लगती है क्योंकि इसको हमने अपने रूटीन का एक पार्ट नहीं माना है।
हम्म हम्म
हम सोचते हैं जिम एक एडिशनल एक्सपेंस है, हम सोचते हैं हेल्थ चेकअप करना एक एडिशनल एक्सपेंस है, एक हेल्थ इंश्योरेंस करना एक एडिशनल एक्सपेंस है। ये तो आपकी रूटीन का पार्ट है, उतना ही जितना आप मरने से, जीने से मरने तक तो आपको एक्सपेंस हर चीज़ में है। पैसा होते से ही खर्चा रहता है और मरने के बाद तक खर्चा होते रहता है।
<laughs> हम्म।
हम्म, हम्म।
So there is all this is an essential part of our routine तो वो बर्डन फिर किसी को नहीं लगेगा सुपेश।
राइट, राइट। मतलब ऐसे नहीं कि इंश्योरेंस ले लिया मैंने तो फिर <laughs> हो गया, क्योंकि वो इसका कोई रिलेशन नहीं है, ये तो अपने लाइफस्टाइल में इंकलकेट करना ही है।
बिल्कुल। हंड्रेड परसेंट और क्योंकि आप लाइफस्टाइल कर रहे हो तो आपको इंश्योरेंस की ज़रूरत नहीं है, ये भी नहीं होना चाहिए।
राइट, राइट, राइट।
क्योंकि irrespective of a healthy lifestyle आपको फिर भी कोई इमरजेंसी या कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं जिसके लिए आपको प्रिपेयर्ड होना चाहिए।
इमरजेंसी आ सकता। हम्म, हम्म, हम्म। तो ये तो हो गया hypertension के बारे में, पर कोई कोई सब्जेक्ट्स में ऐसे देखा है कि उनको hypotension हो जाता है, तो इसमें मतलब बीपी उनका कम हो जाता है, तो इसके क्या कॉज होते हैं और इसके सिम्टम्स क्या होते हैं?
सो जनरली hypotension जब सडन होता है या लो बीपी जब सडन होता है तो उसमें चिंता की बात ज़रूर होती है सुपेश, क्योंकि बहुत बार जैसे हम वेजोवेगल सिंकोपी बोलते हैं, आप बहुत क्राउड में हैं या heat stroke में हम देखते हैं कि नहीं अचानक किसी का बीपी ड्रॉप हो गया, बहुत स्वेटिंग हो गई, आम, आ, मुझे लूज मोशंस या वॉमिटिंग ज़्यादा हो गई, बहुत फ्लूइड लॉस हो गया तो मेरा बीपी कम हो सकता है, किसी का बहुत ब्लड लॉस हो गया तो बीपी कम हो सकता है, किसी को heart अटैक या मेजर heart फेलियर हुआ वहाँ बीपी कम हो सकता है।
हम्म, ओ, हम्म,
ये सडन बीपी कम होना इज़ ऑलवेज हार्मफुल, तो वो वाला hypotension ज़रूर हमें ध्यान देना चाहिए, उसको इमीडिएट इवेलुएट करके ट्रीट करना चाहिए।
ओके।
बट बहुत बार लोगों का ब्लड प्रेशर नॉर्मली थोड़ा लोअर साइड पे होता है और उससे उनके बॉडी को या उनके सिम्टम्स में कोई इफेक्ट नहीं पड़ता।
हम्म, हम्म। ओ, ओके।
इन लोगों को hypotension से डरने की या उससे हमेशा फियर में रहने की कोई ज़रूरत नहीं है।
Okay, okay.
स्पेशली अगर cardiologist ने देखा है आपका E C G two D echo at least हुआ है and these things are normal, तो जस्ट बिकॉज मेरा बीपी हंड्रेड या हंड्रेड एंड टेन रहता है, जो बहुत कॉमन है इंडियन में, जो विमेन है स्पेशली या जो फ्रेल हैं जिनका बॉडी टाइप थिन है, उनमें नॉर्मली भी ब्लड प्रेशर हंड्रेड एंड टेन हंड्रेड रहता है और उससे सालों साल उनके बॉडी पे कोई साइड इफेक्ट नहीं होता।
हम्म, हम्म। वुमेन ओके, बहुत ही ना।
तो ये फियर बहुत बार पेशेंट्स मुझे बोलते नहीं हमें तो hypotension की बीमारी है, तो वो बीमारी नहीं है।
ओके, ओके। <laughs>
इनफैक्ट इट इज़ प्रूवन कि अगर आपका बीपी कम है, शायद लोअर साइड ऑफ नॉर्मल है, तो आप ज़्यादा जीते हैं। तो I keep telling them that it is in fact a good thing कि आपका बीपी लोअर साइड रहता है, it is not always a harmful thing.
हम्म, okay. Okay, okay.
But हाँ, दवाइयों के साइड इफेक्ट से अगर बीपी कम हो रहा है या सडन बीपी ड्रॉप हो रहा है तो it is something that needs to be careful about and जिसके लिए फिर treatment की ज़रूरत ज़रूर पड़ती है।
सडन बीपी कम हो। Okay, okay. और जैसे कि अभी गर्मी का सीज़न चालू है, तो फिर हम देखते हैं कि पेशेंट धूप में खड़ा था, वो गिर गया, तो heat stroke जैसे होता है, तो ये क्या होता है, मतलब इसका क्या मैकेनिज्म रहता है और अ, इसका कैसे ब-, बचा जाए?
सो अगेन heat stroke heat stroke में मल्टीपल फैक्टर्स होते हैं सुपेश। एक तो ये कि आप सडन बहुत ज़्यादा गर्मी में आ गए, और बहुत तेज़ गर्मी में आ गए।
ओ।
सो जैसे मैं एसी में से तुरंत मैं धूप में निकल जाऊँ, जैसे हमारे लिए बहुत कॉमनली होता है, आप एसी ऑफिस में से निकल के अगर अचानक बाहर, तो वो जो डिफरेंस ऑफ टेम्परेचर है, एक तो वो काउंट होता है, या आप एसी कार में एकदम चिल्ड एसी में बैठे हैं और अचानक आप 42 44 डिग्रीज के टेम्परेचर में आ जाएं तो आपके बॉडी को सडन शिफ्ट होता है टेम्परेचर का।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और या तो आपका एक्सपोजर लंबे समय से, शायद 2-5 मिनट में नहीं हो, लेकिन 15-20 मिनट में आपको उसके इफ़ेक्ट आने लग जाएंगे। और आप पैक्ड सिचुएशन में हैं, आप जैसे बंद गाड़ी में हैं, वहाँ पर अगर आपकी एसी नहीं चालू है और आपको धूप लग रही है, या बंद कोई एटमॉस्फेयर में है जहाँ हीट ज़्यादा हो रही है, वेंटिलेशन कम है, वहाँ पर ज़रूर उसका इफ़ेक्ट ज़्यादा होता है।
वेंटिलेशन।
और इसमें स्वेटिंग के साथ साथ आपकी बॉडी की वेसल्स भी डायलेट हो जाती हैं, वो और एक्सपांड हो जाती हैं, जिससे आपका बीपी कम हो जाता है सडनली, और इसलिए ब्रेन को वो ब्लड सप्लाई नहीं पहुँच पाती है जो उसे मिलनी चाहिए, और इसीलिए हम कोलैप्स हो जाते हैं।
Okay okay. हम्म।
सो इसे typically heat stroke, stroke like you said right at the beginning, हर वो चीज़ जो ब्रेन से रिलेटेड होती है उसे हम स्ट्रोक बोलते हैं।
ओ।
तो heat stroke वो है जहाँ ब्रेन को हीट के कारण ब्लड सप्लाई कम पहुँच के आदमी या तो उसके कारण गिडी हो जाते हैं, चक्कर आने लगता है, या हम अनकॉन्शियस हो जाते हैं।
ओके ओके। Okay okay. तो इससे कैसे बचा जाए, इसका मैनेजमेंट क्या?
सो, पहली बात कि हम एक तो हम वो एक्सट्रीम टेम्परेचर्स की फ्लक्चुएशन से बचें जहाँ भी पॉसिबल हो। बहुत एक्सट्रीम हीट में जब भी जाएं तो हम precaution लेके जाएं, एंड स्पेशली ये सीजन्स में अपने आप को एडिक्वेटली हाइड्रेट करें, तो वो भी उतना ही ज़रूरी है हमें।
हम्म।
As our lifestyle is becoming different, हम बहुत सारे लोग हम दिन में छः से आठ ग्लास पानी भी नहीं पीते हैं, तो गर्मियों में वो स्पेशली इंपॉर्टेंट है कि आप अपने लिक्विड इंटेक पे भी ध्यान दें और keep yourself well hydrated either with juices और विथ फ्रूट्स और विथ लिक्विड हाइड्रेशन, जिससे कि आपको heat stroke के इफ़ेक्ट्स ना फेस करना पड़े।
इम्पोर्टेंट हो जाता। ओके ओके, मतलब ये सडन टेम्परेचर चेंज की वजह से होता।
Sudden and very high and very prolonged, और या तो फिर वेरी क्लोज्ड।
okay. हम्म। Okay okay.
सो इनमें से कोई भी फैक्टर्स अगर आपको फेस करने हैं तो heat stroke हो सकता है। स्पेशली आपको करना ही ऐसा लगता है तो उस दिन या उस समय आप अपने आप को जितना हाइड्रेट रख सकें उतना बेटर, उतना आप उस चीज़ से बच पाएंगे।
हम्म। ओके ओके, क्योंकि कोई कोई लोग जैसे आफ्टरनून शिफ्ट में जाते हैं तो फिर लोकल ट्रेन से ट्रैवल कर रहे हैं, धूप में चल रहे हैं ऑफिस के लिए, और उसके बाद डायरेक्टली एसी में जाए, या फिर ऑपोजिट भी होता है, ऑफिस से डायरेक्टली धूप में आ गए एसी में, तो उससे चांस बढ़ जाता है।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। तो ये लोग ज़्यादा प्रोन हैं, तो इन फ्लक्चुएशन से जहाँ तक हो पाए हमें बचना चाहिए।
बचना है तो हाइड्रेशन करके हम बच।
बिल्कुल।
ओके ओके, और एक चीज़ पूछनी थी आपसे पल्मोनरी hypertension के बारे में, जो नॉर्मल, ये नॉर्मल hypertension से कैसे अलग होता है?
सो पल्मोनरी hypertension सच बोलूँ तो वो बिल्कुल hypertension है ही नहीं, जो नॉर्मल ब्लड प्रेशर लोग समझते हैं ये बिल्कुल अलग है।
ओ।
पल्मोनरी hypertension एकदम अलग है, ये सिर्फ लंग्स से रिलेटेड है। तो pulmonary is medical term for lungs, तो ये सिर्फ लंग्स का ब्लड प्रेशर है, ये और किसी तरह का बीपी नहीं है।
हम्म हम्म,
ये नॉर्मल वाले बीपी से एकदम अलग एंटिटी है।
अलग ही है। ओके।
अनफॉर्चुनेटली उसके साथ सिर्फ hypertension वर्ड जुड़ा हुआ है, लेकिन वो बीमारी ही अलग है।
हम्म
उसके कॉजेज़ भी एक्सक्लूसिवली लंग्स से या आ, कुछ heart से रिलेटेड हैं और ये बिल्कुल अलग तरह से ट्रीट होता है, अलग दवाइयों से ट्रीट होता है और उसका नॉर्मल बीपी वाली दवाइयों से कोई रिलेशन नहीं है। सो पल्मोनरी hypertension एक अलग बीमारी है जिसमें सिर्फ वो hypertension बोला जाता है।
ओह! बोला जाता।
जैसे एक और एक एंटिटी है portal hypertension which is related to the liver, तो उससे भी hypertension बोला जाता है, लेकिन वो वो hypertension नहीं है जो हम कॉमनली समझते हैं।
hmm. ओह, ओके।
तो उसी तरह pulmonary hypertension is only increased pressure in the lungs, जिसका हमारे नॉर्मल बीपी से कोई वो लंग डिजीजेस से या कुछ heart डिजीजेस से होता है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। ओके, पर वो भी काफ़ी मतलब सीरियस हो।
वो बहुत सीरियस है, वो, वो काफ़ी एक कैंसर जितनी ख़राब इशू हो सकती है, स्पेशली जब वो एडवांस स्टेजेस में हो तो।
ओह!
लेकिन वो एक अलग डिस्कशन है और उसका अपने नॉर्मल वाले ब्लड प्रेशर प्रेशर से आ, कोई रिलेशन नहीं है।
हम्म, हम्म। ब्लड प्रेशर से कोई रिलेशन नहीं। Okay, okay. अभी आप अ, क्या रिसेंट एडवांसेस हुए हैं इन्वेस्टिगेशन या डायग्नोसिस ऑफ ब्लड प्रेशर में?
सो, जैसा हमने एडवांसेस कई सारे हुए हैं Supesh, advances simple understanding of what lifestyle factors are important, वो भी एडवांस है। हम आज समझते हैं इंडियंस के लिए जो चीज़ें मैटर करती हैं, स्लीप कितना मैटर करती है, सोशल मीडिया या आपकी स्क्रीन टाइम कितना मैटर करती है, ये भी एडवांसेस हैं क्योंकि ये हमें अभी कुछ सालों में पता चली है।
हम्म, जैसे आपने बताया इंडियंस के लिए ज़्यादा।
Then advances in terms of test, so जैसे routine use of ambulatory BP monitoring, easy access of blood test, easy access of ECG, two D echo, जिससे आपको पता चलता है कि आपको ब्लड प्रेशर के कोई कॉम्प्लिकेशंस हुए हैं या नहीं, जो दस साल पहले इतना ईजी नहीं था ये चीज़ें कराना।
right. hmm, hmm, hmm.
And then it progressing to treatment.
okay.
So आज उतने treatment ऑप्शंस अवेलेबल हैं जो दस साल पहले कोई सोच भी नहीं सकता था।
hmm, hmm.
हर एक पॉसिबल मेडिसिन का हर एक दूसरी मेडिसिन के साथ स्पेशली इंडिया में कॉम्बिनेशंस अवेलेबल हैं, and most of the medicine that we now use are very safe and very effective.
हम्म, हम्म, हम्म।
तो स्पेशली हमारे लिए as doctors things are becoming easier.
हम्म, हम्म, हम्म।
तो I am sure कि you know as time progresses चीज़ें बेटर भी होती जाएंगी और उसके साथ साथ फिर अपने चैलेंजेस भी आते जाएंगे। बट डेफिनेटली हर चीज़ में एडवांसमेंट्स हुए हैं, बीपी की डायग्नोसिस से लेके अंडरस्टैंडिंग से लेके treatment तक।
Okay, okay. Got it. तो मतलब पेशेंट्स को भी एक अ, ये आपको काउंसल करना अ, पड़ता रहेगा कि एक इन्वेस्टिगेशन आपके लिए ठीक है
बिल्कुल, जैसे सेकेंडरी hypertension like for या मुझे इसकी क्या बिल्कुल बिल्कुल।
ज़रूरत, क्यों ज़रूरत है?
सो, मेरे अब जैसे एक बहुत एक कॉमन एज ग्रुप होता है ब्लड प्रेशर का जो थर्टी टू फिफ्टी में प्रेजेंट होता है, स्पेशली इंडियंस में, यंग पेशेंट्स में ना, मेरे लिए वो यंग है तो उनको मुझे सिर्फ बीपी की या बीपी के कॉम्प्लिकेशंस की टेस्ट नहीं करनी पड़ती, मुझे उनमें सेकेंडरी hypertension वाली टेस्ट भी करनी पड़ती है, because I don't want to miss out कि अगर उनको कोई सेकेंडरी कॉज है, कोई रीज़न है जिससे उनको बीपी हो रहा है, तो उनको डबल वैमी हो जाता है, डबल एक्सपेंस आ जाते हैं, बीपी रिलेटेड भी सारे एक्सपेंस आ गए और सेकेंडरी hypertension रिलेटेड भी आ, आ, सारे एक्सपेंसेस आ गए।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। ओह! राइट, राइट।
बट वो ज़रूरी है, उसके बिना उनकी कई बार treatment जो है वो हम सही तरीके से नहीं कर पाते हैं। तो इसलिए जहाँ आपके डॉक्टर सजेस्ट करें या अगर कुछ एक्सपेंसिव या एडवांस टेस्ट भी किसी को सजेस्ट करें तो शायद उस पेशेंट के लिए वो ज़रूरी है, मेजॉरिटी ऑफ द टाइम्स इसीलिए वो एडवाइस होते हैं, तो उसे ज़रूरी समझ के हमें कर लेना चाहिए।
हम्म, हम्म। Okay, okay. और जैसे कि आपने इतने सारे बातें की, इतने सारे काउंसलिंग, आई गेस एक बहुत बड़ा फैक्टर है।
नहीं बिल्कुल, हाँ सुपेश, लाइक I said, मुझे दवा देनी है वो चीज़ में तो दो मिनट लगता है कि इसको क्या है और कौन सी दवा चाहिए, लेकिन मेरा majority ninety percent of my time is spent in making the person understand his disease and treatment.
राइट। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। तो cardiologist होने के लिए सबसे एसेंशियल क्वालिटीज क्या होनी चाहिए आपको जो लग रहा है?
सो आपकी फैमिली को भी उतना ही आ, समझदारी रखना ज़रूरी है कि वो आपके टाइम के साथ फ्लेक्सिबल रहें, आप हमेशा अवेलेबल आपका रहना ज़रूरी है।
हम्म।
तो ये सारे फैक्टर्स हैं। ऑब्वियसली आपको एकेडमिकली अच्छा रहना है, आप one of the best students रहते हैं हमेशा, तब जाके आप cardiologist बनते हैं, वो तो एक गिवन फैक्ट है।
okay. हम्म। हम्म, हम्म,
लेकिन सिर्फ वो इम्पॉर्टेंट नहीं है, आपकी एक सोशल अंडरस्टैंडिंग होना और आपकी एक फैमिली की अंडरस्टैंडिंग होना भी एक अच्छे cardiologist, मैं ये पॉपुलर या सक्सेसफुल नहीं बोलूँगा, लेकिन एक अच्छे cardiologist होने में ये सारी चीज़ें उतनी ज़रूरी हैं। हाँ सुपेश,
ओके, ओके। क्योंकि जैसे आप बता रहे थे कि आपको कभी-कभी नेक्स्ट 24 आवर्स का शेड्यूल आपको क्या हो सकता है वो पता नहीं होता है, तो ऐसे इतना अनप्रेडिक्टेबल हो जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि मेरे लिए अगर पेशेंट को मेरी ज़रूरत है आ, इस टाइम या अगले घंटे या अगले दिन, तो उससे ज़रूरी फिर उस दिन में और कुछ भी नहीं है सुपेश, अनलेस हाँ कुछ इतना इम्पोर्टेंट है कि मैंने पहले से वर्क कैंसिल किया हुआ है या मैं शहर में नहीं हूँ तो बात अलग है, बट अदरवाइज़ घर का कोई या पर्सनल कोई काम किसी के लाइफ से इम्पोर्टेंट नहीं हो सकता और आप हर रोज़ उसी चीज़ से डील कर रहे हैं, उसी चीज़ को ट्रीट कर रहे हैं और वो लाइफ भर आपको फॉलो कर रहे हैं।
ना। हम्म। और कुछ है ही नहीं। राइट, राइट। हम्म, हम्म, हम्म। इम्पोर्टेंट होगा। राइट। लाइफ भर ओके।
ये कोई तीन दिन या तीन साल या तीन आ, महीनों का रूटीन नहीं है। तो इसलिए ये चीज़ समझ के फिर आपको ये फील्ड चूज़ करनी पड़ती है और फिर ये आप जैसे जैसे इसको अंडरस्टैंड करते जाएं उतना आप बेटर cardiologist बनते जाते हैं।
हम्म। Okay, okay. तो ये काफ़ी चैलेंजिंग जॉब है, तो आप कैसे खुद को मोटिवेट रखते हो <laughs> इतना?
सो मोटिवेशन um, शुरुआत में पेरेंट्स uh, uh, की प्राइड uh, से आ जाता है Supesh.
<laughs> okay.
I think for all of us when we begin, हमारे पेरेंट्स कोई चीज़ में प्राउड होते हैं तो वो चीज़ हमको भी खुशी देती है, तो इनिशियल मोटिवेशन तो वहाँ से मिलता है।
राइट, राइट। हम्म, हम्म।
आपकी फैमिली आपको सपोर्ट करती है, वो एक अपनी जगह एक मोटिवेशन होता है। और फिर आपकी डेली लाइफ में आपके पेशेंट के वेलबींग आपको मोटिवेट करती जाती है।
हम्म,
तो जब आपके पेशेंट्स अच्छे होते हैं, जब आपके पेशेंट्स आपके इलाज से खुश होते हैं, तो वो अपने आप में एक मोटिवेशन रहता है और आप उस चीज़ के लिए फिर काम करते रहते हैं।
हम्म।
और इसीलिए ये इरेगुलर आवर्स भी आप बेयर कर पाते हैं, इसलिए आप एक वो लाइफस्टाइल भी एक्सेप्ट कर पाते हैं, क्योंकि वो हर रोज़ जो आपको सेटिस्फैक्शन पेशेंट से मिलता है वो आपको मोटिवेट करते रहता है।
Oh
ऑब्वियसली फाइनेंशियली आप वेल ऑफ होते हैं, आप सोसाइटी के एक अलग क्लास में बिलोंग करते हैं, लेकिन वो एक लेवल के बाद उतना मोटिवेट नहीं करता जितना आपकी डेली के इंटरेक्शंस और आपके पेशेंट सेटिस्फैक्शन से आपको मोटिवेशन मिलता है।
okay okay. So doctor Snehil, so much यहाँ पे आने के लिए और आपसे बात करके बहुत ही अच्छा लगा और बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मिली, मतलब जो लगा नहीं था कि ऐसे ऐसे कुछ हिडन बातें थी जो जो जिस पे आपने फोकस किया, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग वे से और बहुत ही आसान तरीके से समझाया। पर आपसे और भी टॉपिक्स के बारे में बात करनी थी, जैसे कि चेस्ट पेन, heart अटैक्स, पर उसको तो पूरा एक एपिसोड <laughs> लगेगा सर। तो थैंक यू सो मच, आपने अपने बिजी शेड्यूल में से इतना टाइम निकाला और इतने इम्पोर्टेंट टॉपिक्स को इतनी आसान भाषा में हमको समझाया, तो thank you very much sir.
No, thank you Supesh ये अपॉर्चुनिटी के लिए, and thank you for your endeavour कि आप इतने इंपॉर्टेंट मैसेजेस को सोसाइटी तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। आई होप ये चीज़ एंकरेज हो। मैं सिर्फ इसलिए आया कि आपका मैसेजिंग का तरीका मुझे सही लगा, ज़रूरी लगा, uh, ये कॉमन से लेके हर आदमी तक पहुंचना चाहिए, इसीलिए I have been a part of your initiative.
<laughs>
So the gratitude and thank you is all mine Supesh.
Thank you so much sir.
Thank you and thank you to everyone who is uh, watching us as well uh, on the show.
Thank you sir. Yeah thank you. तो ये थे डॉक्टर स्नेहिल और मुझे पूरा भरोसा है कि आज का एपिसोड आपको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दे गया है, क्योंकि इसमें कुछ ऐसे पहलू पे बात की है जो कि हम अ, कभी नॉर्मल अपने डिस्कशंस में नहीं होती या फिर जिसे हम नेट पे सर्च करते तो नहीं मिलती। तो डॉक्टर स्नेहिल ने बहुत ही आसान तरीके से हमको ये सब समझा है। तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि ये एपिसोड आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि उन्हें भी ये इन्फॉर्मेशन मिल सके। अगर आपको ये एपिसोड अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल TalkTrig को सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं और भी ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक्स लेके आने वाला हूँ नेक्स्ट एपिसोड्स में। Thank you for watching.